नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Agrians classes में। अपन सस्य विज्ञान में जो तिलहनी फसलें हैं उनका अध्ययन कर रहे थे। इससे पहले मूंगफली, रेपसीड, मस्टर्ड, सोयाबीन आदि फसलों का अध्ययन किया था। आज की अपनी फसल है अरंडी या कैस्टर की फसल, तो इसका अध्ययन करते हैं। अरंडी या कैस्टर, सबसे पहले उसकी बायोलॉजी, फिर उसकी फसल की पैकेज ऑफ प्रैक्टिस यानी खेती कैसे करते हैं इसका अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले वैज्ञानिक नाम यानी साइंटिफिक नेम, अरंडी का वैज्ञानिक नाम रिसिनस कम्युनिस है। कुल यानी इसकी फैमिली कौन सी है, अपना जो पढ़ने का सीरियल है पॉइंट वाइज यही है, पहले वैज्ञानिक नाम, कुल, फैमिली, टू एन, परागण, पुष्पक्रम, फल, ताकि एक ही सीक्वल में अपन, एक ही पोर्टफोलियो में अपन, एक ही सीक्वेंस में अपन फसलों का अध्ययन करते हैं तो वो फसल क्या अपन इजीली याद रहती है और अपन को ये भी पता रहता है कौन कौन से टॉपिक का किस टाइप से फसल का अध्ययन करना है। तो कुल या फैमिली यूफोरबिएसी, उत्पत्ति इथोपिया। कई बार एग्जाम में इथोपिया नहीं लिखेगा, अफ्रीका होता है क्योंकि अफ्रीका महाद्वीप में ही इथोपिया स्थित है। टू एन या नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हैं, बीस। पोलिनेशन यानी परागण कौन सा है, पर परागण। पुष्पक्रम रेसिम। फल कौन सा है, कैप्सूल। इसके अलावा भिंडी, आंवला, इसमें सिलिको है, इसको कैप्सूल का पार्ट है। अलसी, अरंडी, इनमें अपन कैप्सूल बोल सकते हैं फल को। तो वैज्ञानिक नाम रिसिनस कम्युनिस, कुल यूफोरबिएसी, उत्पत्ति इथोपिया, टू एन बराबर बीस। परागण, पर परागण, परागण आप सब जानते हो, किसी भी पुष्प के नर भाग से परागणों का पुष्प के मादा भाग यानी वर्तिकाग्र तक जाना पोलिनेशन या परागण होता है। पर परागण यानी क्रॉस पोलिनेशन यानी सीपी। पुष्पक्रम रेसिम, फल का प्रकार कैप्सूल। आगे है, विश्व में सर्वाधिक अरंडी कहाँ होती है, ब्राजील में। कहाँ होती है, ब्राजील में। फर्स्ट नंबर ब्राजील का है, सेकंड नंबर इंडिया का है। यानी भारत में वर्ल्ड की, विश्व की 26% क्षेत्र और 36% उत्पादन है जो अरंडी का, 26% एरिया और 36% प्रोडक्शन वर्ल्ड का कहाँ है, इंडिया में। लेकिन सर्वाधिक भारत में भी अच्छा उत्पादन होता है अरंडी का, लेकिन विश्व में यदि सर्वाधिक अरंडी होती है ब्राजील में, दूसरा नंबर भारत में। और भारत में कितनी होती है, वर्ल्ड का जो क्षेत्रफल है, बुआई क्षेत्रफल अरंडी का, वो छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स परसेंट और प्रोडक्शन है वो थर्टी सिक्स परसेंट है। मतलब भारत में अधिक कहाँ होती है, गुजरात में। राजस्थान में इसकी खेती जालौर में, बाड़मेर में होती है, जालौर में अधिक होती है, इन सबसे सर्वाधिक जालौर में, फिर बाड़मेर में। तो विश्व में अधिक ब्राजील में, फिर भारत में, भारत में कहाँ अधिक, गुजरात में, राजस्थान में कहाँ अधिक, जालौर में। द्विलिंगी यानी एक मोनोसियस पौधा है, यानी एक ही पौधे पर नर व मादा दोनों पाए जाते हैं। मोनो यानी एक ही पौधे पर, इसलिए हिंदी में द्विलिंगी बोलते हैं। परीक्षण भार यानी टेस्ट वेट, परीक्षण भार का मतलब होता है टेस्ट वेट। किसी फसल के 1000 दानों का वजन को परीक्षण भार बोलते हैं। और अरंडी के जो परीक्षण भार होता है वो 100 से 150 ग्राम होता है, यानी अरंडी के 1000 बीजों का भार 100 से 150 ग्राम होता है। तेल यानी ऑयल प्रतिशत 30 से 50। देखो ऑयल परसेंटेज कभी फिक्स तो होता नहीं है कि भाई अड़तीस एक, चौंतीस एक, छत्तीस एक, एक रेंज होती है, इकतीस भी हो सकता है, सैंतालीस भी हो सकता है। एक हर फसल का एक पोटेंशियल है भी किसी किस्म में भी तेल का डिफरेंस हो सकता है, एरिया वाइज भी हो सकता है। किसी ज़मीन में सल्फर ज़्यादा थी तो उसमें जो फस, उस खेत में जो फसल होगी उसमें तेल की मात्रा ऑयल परसेंटेज ज़्यादा होगा। तो एक एवरेज होता है कि सरसों का इतना है, मूंगफली का इतना है, तो इसका जो तेल का पोटेंशियल है तीस से पचास प्रतिशत। अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो है कि जो अरंडी के तेल में दो प्रकार के अम्ल होते हैं, एक तो रेसिनोलिक यानी रिसिनोलिक अम्ल और एक सेबिसिक अम्ल। दो अम्ल होते हैं, एक तो रिसिनोलिक अम्ल और एक सेबिसिक अम्ल। जो रिसिनोलिक अम्ल होता है उसका काम यह होता है वो तेल में पीलापन नहीं आने देता है, और जब तेल में पीलापन नहीं आएगा वो पेंट से वार्निश जो कलर बनाते हैं पेंट्स दीवारों के पोतते हैं उसके बनाने के लिए इसका तेल उपयुक्त है। और जो सेबिसिक अम्ल होता है उसके कारण जो रेशा होता है, फाइबर होता है, उसको उसमें इसका उपयोग होता है। अब है तमिलनाडु में अरंडी की खेती को चलका बोलते हैं, यानी कल्टीवेशन ऑफ जो कैस्टर है तमिलनाडु में वो चलका है। इसकी जो खली होती है वो पशुओं के लिए अनुपयुक्त है। क्या है इसकी खली, यानी ऑयल निकालने के बाद जो केक होती है ऑयल केक, वो अनुपयुक्त है। उसका कारण ये है कि इसकी जो ऑयल केक होती है इसमें रिसिन नाम का पदार्थ पाया जाता है, केमिकल, इसके कारण ये अनफिट फॉर एनिमल्स है। इसको जो तेल का उपयोग लुब्रिकेंट में होता है, लुब्रिकेंट का मतलब कोई भी चिकना पदार्थ, जो दो कोई भी दो पदार्थों के बीच में घर्षण को कम करने के लिए लुब्रिकेशन का प्रयोग किया जाता है, उसमें इसका तेल प्रयोग में लिया जा सकता है। इसके अलावा अरंडी की एक विशेषता होती है, ये दीमक नियंत्रण में भी यानी टर्माइट कंट्रोल में भी लाभदायक है। अरंडी का उपयोग क्रीम, सौंदर्य क्रीम बनाने में, इसके अलावा वीरेचक में। वीरेचक का मतलब होता है किसी भी पशु में जो कब्ज दूर करने की जो दवाई होती है, परगेटिव्स होती है, उसके रूप में इसका तेल का प्रयोग किया जा सकता है। निपिंग, निपिंग का मतलब होता है जैसे चने में किसी फसल के ऊपरी शाखाओं को काट देते हैं, इससे क्या होता है साइड की शाखाएं, पार्श्व शाखाएं अधिक वृद्धि करती, वृद्धि करती है, जिससे पुष्पन के संभावनाएं अधिक होती है और लंबाई में वृद्धि को रोका जा सकता है। तो निपिंग में क्या होता है, पार्श्व शाखाओं की वृद्धि हेतु ऊपर की शाखाओं को कटिंग की जाती है, ये निपिंग होती है। अब है अरंडी की पत्तियों पर एक विशेष प्रकार का कीट पाला जाता है, इरी सिल्क नाम का कीट पाया जाता है। इसकी जो जलवायु है वो शुष्कता सहनशील, गर्म एवं शुष्क जलवायु है। अब है सोविंग, बुआई में अपन किस पॉइंट को पढ़ते हैं ऑब्जेक्टिव एग्जाम की दृष्टि से कि टाइम ऑफ सोविंग क्या है, सीड रेट क्या है और स्पेसिंग क्या है। तो जो अरंडी का टाइम ऑफ सोविंग है 15 जून से 15 जुलाई, ऑनसेट ऑफ मानसून, मानसून के आगमन पर। सीड रेट यानी कितना बीज प्रति हेक्टर काम में लेते हैं, 12 से 15 किलो प्रति हेक्टर, लेकिन जो हाइब्रिड या संकर वेराइटी होती है उनमें 5 किलो प्रति हेक्टर। स्पेसिंग 60 से 90 गुणा 45 सेंटीमीटर रखी जाती है। अब है किसमें यानी वेराइटीज, अरुणा, भाग्या, सुभाग्या, जी सी एच वन जो प्रथम हाइब्रिड किस्म है इसकी, D S H one, R C H one, G A B six six five N छः सौ पैंसठ। Aruna, Bhagya, Subhagya, G C H one, D S H one, R C H one और J A B six six five.
इसके अलावा इसका सिंचाई प्रबंधन, यानी सिंचाई प्रबंधन में ये चीज का अध्ययन होता है ऑब्जेक्टिव एग्जाम की दृष्टि से कि उसमें क्रिटिकल स्टेज कौन सी है इरिगेशन की सिंचाई की। तो इसमें एक ही है कि पुष्पन या फ्लावरिंग के टाइम, क्योंकि एक शुष्कता सहनशील फसल है, पुष्पन इसकी सिंचाई की क्रांतिक अवस्था है। Fertiliser management, 60 kilogram nitrogen, 40 kilogram phosphorus, 40 kilogram potassium की आवश्यकता होती है प्रति हेक्टेयर। खरपतवार प्रबंधन कौन सा, इसमें देखो कोई स्पेशल इसका खरपतवार खरपतवार नहीं है, लेकिन सीजन के हिसाब से खरपतवार, कोई भी फसल खरीफ के तो खरीफ के खरपतवार आएंगे, रबी के तो रबी के खरपतवार आएंगे। तो कौन सा खरपतवार नाशी हर्बिसाइड वीडिसाइड काम लेते हैं, कितनी मात्रा लेते हैं, कब लेते हैं, तो इसमें फ्लूक्लोरोलिन काम लेते हैं, जिसका दूसरा नाम बेसालिन भी होता है, इसलिए बहुत सारी बुक में बेसालिन नाम भी लिखा होता है। कितनी मात्रा लेते हैं, पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी कब लेते हैं, बुआई से पूर्व। बीमारियां या डिजीज कौन सी है, ब्लाइट या झुलसा, ये एक कवक जनित रोग है, यानी फंगल डिजीज है। फंगल है तो कौन से फंगल से होती है, अल्टरनेरिया रिसिनी नाम के फंगस से होती है। कीट कौन से हैं, इसमें दो मुख्य कीट होते हैं, कैप्सूल भेदक, यानी इसके फल को क्या बोलते हैं, कैप्सूल। तो फल भेदक है लेकिन फल का नाम कैप्सूल है तो कैप्सूल भेदक या कैप्सूल बोरर भी बोलते हैं। कैप्सूल इसका फल है, बोरर यानी छेद करने वाला, भेदने वाला। तो इसका वैज्ञानिक नाम है डाइकोक्रोकिस पंक्टिफेरेलिस। दूसरा है सेमी लूपर नाम का कीट, इसका साइंटिफिक नेम है एखैया जनाटा। उपज यील्ड पोटेंशियल, यील्ड कभी फिक्स नहीं होती है, एक पोटेंशियल होता है हर फसल का भी इतनी उपज हो सकती है, तो 15 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर इसकी उपज हो सकती है। धन्यवाद साथियों। स्वागत है साथियों आपका agrians classes में। अपन पढ़ रहे हैं तिलहनी फसलें यानी ऑयल सीड क्रॉप। इसमें अपन ने मूंगफली का अध्ययन किया है, तिल का अध्ययन किया है, रेपसीड या मस्टर्ड का अध्ययन किया है। अब अपन अध्ययन कर रहे हैं जो इंपॉर्टेंट फसल है वो सूरजमुखी। ये फसल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनते हैं, क्योंकि होता क्या है, जो डालडा घी आपने नाम सुना है वो इसी फसल से बनता है। इसलिए ये व्यापारिक दृष्टि से, खेती की दृष्टि से, मार्जिन की दृष्टि से, वह एग्जाम की दृष्टि से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फसल है। तो आइए साथियों इसका अध्ययन स्टार्ट करते हैं। सूरजमुखी यानी सनफ्लावर, क्या होता है सनफ्लावर, नाम से लग रहा है सन यानी सूर्य, फ्लावर यानी पुष्प, यानी जिसका पुष्प सूर्य की ओर मुड़ जाता है, सनफ्लावर नाम से लग रहा है। आगे अध्ययन करेंगे। वैज्ञानिक नाम हेलिएंथस एनस, यानी इसका साइंटिफिक नेम हेलिएंथस एनस है। कुल यानी इसकी फैमिली कौन सी है, कंपोजिटी। कौन सी है, कंपोजिटी। उत्पत्ति स्थल इसका अमेरिका माना गया है। टू एन यानी नंबर ऑफ क्रोमोसोम यानी गुणसूत्रों की संख्या कितनी है, 34। परागण कैसा है यानी पोलिनेशन, परागण मतलब किसी पुष्प के या पुष्प के नर भाग से पराग कणों का, पोलन ग्रेन्स का मादा भाग, पुष्प के मादा भाग यानी वर्तिकाग्र तक पहुंचना परागण होता है। इसमें होता है पर परागण यानी क्रॉस पोलिनेशन। क्या होता है, सीपी, क्रॉस पोलिनेशन।
क्रॉस पोलिनेशन होने का एक कारण है, इसमें प्रोटोएंड्री पाई जाती है। जैसे मक्का में सूरजमुखी में प्रोटोएंड्री पाई जाती है, प्रोटोगाइनी किस्म पाई जाती है, बाजरा। ये होता क्या है, ये डाइकोगेमी के प्रकार है। डाइकोगेमी मतलब किसी एक ही पुष्प के नर व मादा भाग अलग अलग समय पर परिपक्व होते हैं तो वो डाइकोगेमी होते हैं। डाइकोगेमी के अलग अलग परिपक्व होने से जैसे पुष्प, उसी पुष्प का नर व मादा भाग अलग अलग समय पर परिपक्व होते हैं, तो जिस समय निषेचन में आपस में उनको परागण लेने होते हैं उस टाइम ले नहीं पाते हैं, इसलिए उसमें दूसरे पुष्प से परागण मिलते हैं, दूसरे पुष्प का नर दूसरे पुष्प का मादा निषेचन करते हैं, इसलिए उसमें पर परागण होता है, क्रॉस पोलिनेशन होता है। तो इसमें प्रोटोएंड्री, जैसे प्रोटोगाइनी मादा भाग पहले परिपक्व होता है, प्रोटोएंड्री नर भाग पहले परिपक्व होता है, तो सूरजमुखी में पर परागण का एक कारण है प्रोटोएंड्री। ये मक्का और सूरजमुखी में पाई जाती है, प्रोटोगाइनी बाजरा में होती है। पुष्प क्रम यानी इन्फ्लोरेसेंस कैपिटुलम या मुंडक बोलते हैं। यानी क्या होता है, सूरजमुखी के पौधे में ये तस्तरी नुमा होता है ऊपर, जिसमें ऐसे दाने भरे होते हैं, एकीन, जिनको एकीन बोलते हैं, एक एक करके। ये उल्टी, उल्टा तस्तरी नुमा होता है जो पुष्पक्रम, उसको कैपिटुलम या हिंदी में मुंडक, इंग्लिश में कैपिटुलम बोलते हैं। इसमें जो बीज होते हैं एक एक करके भरे होते हैं, जिनको एकीन बोलते हैं। तो सूरजमुखी का वैज्ञानिक नाम हेलियंथस एनस, कुल कंपोजिटी, उत्पत्ति अमेरिका, टू एन चौंतीस, परागण पर परागण, पुष्पक्रम कैपिटुलम और बीज को, बीज कौन से, एकीन। अब परीक्षण भार यानी टेस्ट वेट, यानी एक हजार दानों का वजन क्या होता है। परीक्षण भार का मतलब होता है टेस्ट वेट, यानी एक हजार दानों के वजन को क्या देते हैं, परीक्षण भार, टेस्ट वेट। कित-, कितना होता है सूरजमुखी में, पचपन से सत्तर ग्राम या फिफ्टी फाइव से सेवेंटी ग्राम। जब धूप पड़ती है सूर्य की, सनलाइट होती है, उस समय क्या होता है, इसमें ऑक्सीजन नाम का हार्मोन बनता है, उसका कंसंट्रेशन होता है, उसका सांद्रण होता है। कौन सा हार्मोन, ऑक्सीजन। और ऑक्सीजन आपको पता है ऊपर के भाग में पाया जाता है, जैसे अपन हॉर्टिकल्चर में अध्ययन करेंगे हार्मोन्स के कार्य, उसमें पढ़ेंगे auxin, cytokinin, gibberellin, ethylene acid, abscisic acid, ethylene, तो उसमें पढ़ेंगे ऑक्सीजन। ऑक्सीजन क्या होता है, इसमें क्या होता है, सूरजमुखी में धूप में ऑक्सीजन का सांद्रण होता है, और ये ऑक्सीजन हमेशा पौधे के ऊपरी भाग में होता है, सूरजमुखी के ऊपरी भाग में उसका कैपिटुलम होता है, तस्त, उल्टा तस्तरी नुमा। उसके कारण क्या होता है, सांद ऑक्सीजन के सांद्रण जो कैपिटुलम होता है वो सूर्य की तरफ मुड़ जाता है। किसकी तरफ, सूर्य की तरफ। यानी जिधर सूर्य का प्रकाश है, सूर्य है, उधर सूरजमुखी का कैपिटुलम गति कर लेता है। सूर्य इधर आएगा तो कैपिटुलम भी इधर गति कर लेगा। इस प्रकार की फोटोट्रोपिज्म, यानी जैसे जमीन की ओर गति करना ग्रेविट्रोपिज्म, प्रकाश की ओर गति करना फोटोट्रोपिज्म, तो एक तरह की फोटोट्रोपिज्म होती है, यानी सूर्य के जिधर होता है उधर इसका फूल यानी कैपिटुलम इसका पुष्पक्रम घूमता रहता है। ऐसा इसलिए होता है कि इसमें धूप में जब धूप आती है सूर्य की, उधर ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है हार्मोन का, इसके कारण ये सूर्य की ओर अपना मुंह मोड़ लेता है। हस्त परागण, हैंड पोलिनेशन, ऐसा क्यों होता है? एक्चुअली होता क्या है, सूरजमुखी जैसे हस्त परागण, इसमें क्या होता है, फूलों को नरम कपड़े से रगड़ते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? एक्चुअली क्या होता है, सूरजमुखी में लेक ऑफ पोलिनेशन यानी परागणों की कमी, परागण की कमी से, पोलिनेशन परागण नहीं परागण, परागण पोली जो प्रोसेस होती है पोलिनेशन, उसकी कमी के कारण क्या होता है, दाने भर नहीं पाते हैं, तो दानों की कमी रह जाती है, दाने खाली रह जाते हैं और इस कमी को पूर्णता करने के लिए क्या करते हैं, ऐसी कंडीशन पैदा करते हैं जब पोलिनेशन अधिक हो। उसके लिए क्या करते हैं, फूलों को हमेशा नरम कपड़े से साफ रगड़ते हैं जिससे पोलिनेशन ज़्यादा हो, दाने ज़्यादा बने, तो यह हस्त परागण होता है। विश्व में अधिक सूरजमुखी कहाँ होती है? अमेरिका में। भारत में अधिक कहाँ होती है? कर्नाटका में। राजस्थान में अधिक कहाँ होती है सूरजमुखी? झालावाड़ में। तो परीक्षण बार 55 से 70 ग्राम, धूप में ऑक्सीजन सांद्रण कारण कैपिटुलम सूर्य की ओर मुड़ जाता है। इसमें हस्त परागण करते हैं जिसमें फूलों को नरम कपड़े से रगड़ते हैं और विश्व में अधिक अमेरिका में, भारत में अधिक कर्नाटक में और राजस्थान में अधिक झालावाड़ में होती है। अब प्रोटीन कितनी होती है? लगभग 40 प्रतिशत। और तेल कितना होता है? 45 से 50 प्रतिशत। जो इसका तेल होता है ऑयल, वो प्रीमियम, प्रीमियम मतलब अच्छी क्वालिटी का। ऐसा क्यों होता है? क्वेश्चन भी आता है, सूरजमुखी का तेल उत्तम क्वालिटी का क्यों माना गया है, रीजन भी पूछते हैं। कृषि परीक्षक एग्जाम में भी पूछा था 2011 में, क्योंकि इसके कारण high level of unsaturated fatty acid, unsaturated का मतलब असंतृप्त, एक होते हैं संतृप्त असंतृप्त, फैटी एसिड यानी वसा अम्ल, असंतृप्त वसा अम्ल हाई लेवल यानी अधिकता, किसकी अधिकता? असंतृप्त वसा अम्लों की अधिकता के कारण इसका तेल उत्तम क्वालिटी का माना जाता है। और ये हृदय रोगियों के लिए सूरजमुखी का तेल लाभदायक है। यानी हृदय रोगियों जो हार्ट पेशेंट रहते हैं उनसे क्या होता है, इसमें ब्लड में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को नियंत्रण करता है। इसलिए हृदय रोगियों के लिए किस फसल का तेल लाभदायक है? सूरजमुखी का तेल। पूपा यानी जो वर्ड दिया है वो जो इसमें अनसेचुरेटेड फैटी एसिड है उनके लिए दिया है। इसका फुल फॉर्म होती है पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड यानी पूपा इसमें पाए जाते हैं। भारतीय भूमि में सूरजमुखी में तेल होती है वो 35 से 43 प्रतिशत होता है, जबकि ओरिजिनली में 45 से 50 तक होता है। सोयाबीन का जो तेल होता है उसमें क्लोरोजेनिक नाम का अम्ल पाया जाता है 1.4 से 4 प्रतिशत। इसके कारण ये खाने में अनुपयुक्त भी रहता है, इसका रंग भी गहरा होता है। तो प्रोटीन 40 प्रतिशत होती है, तेल 45 से 50, लेकिन भारतीय भूमि में सूरजमुखी में तेल 35 से 43 प्रतिशत, और जिसका तेल होता है वो प्रीमियम होता है, उसका कारण है high level of unsaturated fatty acid यानी असंतृप्त वसा अम्लों की, कौन से संतृप्त नहीं, असंतृप्त वसा अम्लों की अधिकता से। क्वेश्चन आया था एक बार कृषि परीक्षक में, ये वो ऐसा आया था कि इसकी जो तेल की गुणवत्ता किस कारण होती है, उसमें ऑप्शन ऐसे आए थे असंतृप्त वसा अम्लों की अधिकता, असंतृप्त वसा अम्लों की कमी, या संतृप्त वसा अम्लों की अधिकता, या संतृप्त वसा अम्लों की कमी, ऐसा आया था। उसका आंसर था असंतृप्त वसा अम्लों की अधिकता। यह हृदय रोगियों के लिए सूरजमुखी का तेल लाभदायक है। पूपा यानी पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड, भारतीय भूमि में सूरजमुखी में तेल 35 से 43 प्रतिशत होता है और सूरजमुखी के तेल में क्लोरोजेनिक अम्ल पाया जाता है, जिसके कारण वो खाने में अनुपयुक्त है और इसकी मात्रा 1.4 से 4 प्रतिशत होती है। अब है लिनोलिक अम्ल। देखो लिनोलेनिक और लिनोलिक अलग अलग है, ठीक है। तो लिनोलेनिक है उसकी मात्रा अलग होती है, लिनोलिक की हर फसल में अलग होती है। ये यहाँ पढ़ रहे हैं अपन लिनोलेनिक। लिनोलेनिक की मात्रा सूरजमुखी में होती है छियासठ प्रतिशत के लमसम, लेकिन लगभग छियासठ से कम होगी थी, लगभग छियासठ से कम, यानी पैंसठ चौसठ के लगभग तिरसठ भी हो सकती है। ये एक लिमिट दे रखी है। जो अलसी होती है, अलसी की फसल, ये तीनों का इसलिए लिखा है कि तीनों में ही लिनोलिक की मात्रा ज़्यादा होती है, तो इसलिए तीनों का साथ उदाहरण लिखा, इजीली कंपेरेटिव याद हो जाए। सूरजमुखी में छियासठ से कम, अलसी में छियासठ या छियासठ से अधिक, जबकि सूरजमुखी में छियासठ या छियासठ से कम, जबकि अलसी में छियासठ या छियासठ से अधिक। सोयाबीन में होता है छप्पन से साठ। तो इनकी ऐसे भी पूछ सकते हैं कि इनमें लिनोलिक, लिनोलेनिक नहीं है, क्या है, लिनोलिक है, इसकी मात्रा पूछ सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन ऐसे ही पूछ सकते हैं, निम्न में से फसलों को बढ़ते हुए क्रम में, घटते हुए क्रम में कैसे है, तो सूरजमुखी में हमेशा इसकी मात्रा इन तीनों में से सबसे ज्यादा मात्रा अलसी में होती है, छियासठ या छियासठ से अधिक, उससे कम होती है सूरजमुखी में, और इन तीनों में उससे कम होती है सोयाबीन में। सूरजमुखी में छियासठ या छियासठ से कम, अलसी में छियासठ या छियासठ से अधिक, सोयाबीन में छप्पन से साठ प्रतिशत। अब होती है खली में प्रोटीन, जो इसकी खली होती है ऑयल केक, उसमें प्रोटीन होती है चालीस से चौवालीस प्रतिशत। सूरजमुखी से डालडा घी बनाया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डालडा घी का संबंध किस फसल से है, किस तिलहनी फसल से है, सूरजमुखी से है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। ये हाइब्रिड, जो इसका हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन करते हैं, उसके लिए कंपनी ने बहुत ज्यादा काम किया इस पे, Mahyco company, Maharashtra hybrid company, Mahyco मतलब महाराष्ट्र हाइब्रिड कंपनी। जो महाराष्ट्र हाइब्रिड कंपनी है, ऐसा क्वेश्चन आता है कि सूरजमुखी के बीज उत्पादन के लिए किस कंपनी का विशेष योगदान रहा, माइको कंपनी का, महाराष्ट्र हाइब्रिड कंपनी का। सूरजमुखी के जो दाने होते हैं कभी खाली रह जाते हैं, देखो सूरजमुखी के दाने खाली रह जाते हैं, इसे चेपिंग कहते हैं या चेपिनेस भी बोलते हैं, चेपिनेस भी बोलते हैं या चेपिंग भी बोलते हैं। ऐसा होता है बोरोन की कमी से। बोरोन का प्रतीक बी ओ ने लिख कर क्या लिखते हैं, बोरोन, यानी बोरोन की कमी से सूरजमुखी के जो दाने होते हैं वो खाली रह जाते हैं, इसे चेपिंग कहते हैं। और इसका नियंत्रण एक ही है कि इसमें बोरेक्स 0.2 प्रतिशत का छिड़काव करना चाहिए, जिससे बोरोन की पूर्ति हो जाती है और दाने खाली नहीं रहते हैं। डे न्यूट्रल या दिवस निष्प्रभावी पौधे, क्योंकि पौधे तीन प्रकार के होते हैं, लघु दिवस, दीर्घ दिवस और दिवस निष्प्रभावी। ये अपन विस्तार से अध्ययन कर चुके हैं। जिनको सूर्य अधिक, सूर्य के चमकने की अवधि पुष्पन के समय अधिक होती है वो दीर्घ दिवस, जिनको कम होती है लघु, जिन पर कोई असर नहीं होता दिवस निष्प्रभावी। सामान्य जो खरीफ की फसल है वो लघु होती है और रबी की फसल होते हैं वो दीर्घ दिवस वाले पौधे होते हैं। लेकिन कुछ पौधे जो दिवस निष्प्रभावी होते हैं उनमें इंपॉर्टेंट उदाहरण है सूरजमुखी, इसके अलावा कपास और टमाटर। तो मुख्य उदाहरण है वो सनफ्लावर है। इसमें फोटोट्रोपिज्म पाई जाती है, प्रकाश की ओर गति करना। तो मैंने बताया था इसके कैपिटुलम में क्या होता है, ऑक्सिन हार्मोन का श्रावण, सांद्रण होता है, जिससे ऑक्सिन हार्मोन के निर्माण कारण वो जिधर सूर्य गति करता है उधर गति करता है, उसे फोटोट्रोपिज्म बोलते हैं। जैसे जमीन की ओर गति करना ग्रेविट्रोपिज्म, तो इसमें फोटोट्रोपिज्म की विशेषता हो जाती है। प्रकाश, जिधर प्रकाश होता है उधर इसका पुष्पक्रम घूम जाता है, गति करता है, इसलिए फोटोट्रोपिज्म। तो कली में प्रोटीन 40 से 44, सूरजमुखी में डालडा घी बनाया जाता है। माइको कंपनी सीड प्रोडक्शन करती थी। मूंगफली सूरजमुखी के दाने खाली रह जाते हैं, जिसे चेपिंग कहते हैं, बोरोन की कमी से होता है, बोरिक स्प्रे करना चाहिए। ये दिवस निष्प्रभावी पौधा है, फोटोट्रोपिज्म इसमें पाई जाती है। अब है क्लाइमेट, जलवायु में कैसा क्वेश्चन बन सकता है। इसकी जलवायु में एक ही क्वेश्चन बनता है कि जब इसमें दाने भर रहे होते हैं उसमें गर्म व सनी मौसम की आवश्यकता होती है। यानी इसकी जलवायु तो वैसे गर्म है, गर्म व सनी, सनी मतलब सूर्य का चमकना, और कोई इसमें ज्यादा इंपॉर्टेंट गर्म आदर शुष्क ठंडा का कोई क्वेश्चन नहीं बनता जलवायु में। विशेष इंपॉर्टेंट जो इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव exam में ऐसा नहीं आता है इसकी जलवायु का वर्णन करो, कौन सा क्वेश्चन बन सकता है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें आता है। तो अपन इस टाइप से अध्ययन करेंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन कैसे ज्यादा सोल्व कर सकें और टू द पॉइंट भी पढ़े, लेंथ भी नहीं पढ़े। तो इसमें ये क्वेश्चन आ सकता है कि सूरजमुखी में दाने भरना एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है। तो दाने जो उसमें एकीन होते हैं दाने कैपिटुलम में, इस प्रकार का इसमें कैपिटुलम होता है, ऊपर उल्टा तस्तरी नुमा कैपिटुलम होता है, उस पर दाने भरते समय गर्म एवं सनी, गर्म यानी हॉट, सनी यानी सूर्य चमकना चाहिए, यानी सूर्य जितना चमकेगा उतना अच्छा रहेगा। अब क्या होता है दूसरा, इसमें जलवायु, अभी ये देखा बुआई का समय तीन प्रकार का होता है, खरीफ, रबी, बसंत। इसलिए ये नहीं कह सकते ये कैसे जलवायु होता है, गर्म में भी हो सकता है, ठंडा में भी हो सकता है, ठीक है। इसलिए इसे बुआई का समय तीन प्रकार का है, इसलिए इसका फिक्स जलवायु नहीं लिखे, ये लिखा है दाने भरते समय यानी ग्रेन फिलिंग के समय गर्म व सनी यानी सूर्य के चमकना आवश्यक है। सिंचाई एवं बोरोन दोनों का सूचक इंडिकेटर प्लांट है, यानी एक तो बोरोन की कमी का जो सूचक पौधा, अलग अलग पोषक तत्वों की कमी के अलग अलग इंडिकेटर पौधे होते हैं, वो भी है सूचक पौधा बोरोन का। इसके अलावा सिंचाई निर्धारण यानी सिंचाई कब करें, इस विधि में भी एक जो इंडिकेटर प्लांट होते हैं उसके रूप में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो सिंचाई की कब करें उसके लिए अन्य फसलों में और बोरोन की कमी की दोनों के लिए सूचक इंडिकेटर पौधा सूरजमुखी है। सोविंग और बुआई में, सोविंग में क्या अध्ययन करते हैं, बुआई समय क्या है, कितना बीज दर लेते हैं, कब कितनी स्पेसिंग पे बोते हैं। तो टाइम ऑफ सोविंग ये तीन प्रकार से होता है, खरीफ, रबी और बसंत ऋतु। खरीफ में बुआई करनी है तो जून जुलाई में, रबी में करनी हो तो नवंबर दिसंबर, बसंत में करनी हो तो पंद्रह जनवरी से पंद्रह फरवरी। अब बीज दर कितनी लेनी है, यदि देसी किस्में ले रहे हो तो दस से बारह किलो प्रति हेक्टेयर, लेकिन हाइब्रिड ले रहे हो, संकर ले रहे हो, हाइब्रिड यानी संकर बीज काम में ले रहे हो तो कितनी लेनी है आपको, आठ से दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। सामान्यतः क्वेश्चन आए ना भाई देसी किस्मों की बीज दर क्या है संकर की, तो याद रखना है अलग अलग है। देसी किस्मों की बीज दर दस से बारह, जबकि हाइब्रिड की आठ से दस किलो प्रति हेक्टेयर। स्पेसिंग यानी पंक्ति से पंक्ति की दूरी, पौधे से पौधे की दूरी कितनी रखते हैं, खरीफ में तो रखते हैं साठ गुणा बीस, लेकिन रबी और बसंत में बुआई करने में पैंतालीस गुणा बीस सेंटीमीटर। तो बीज दर हाइब्रिड की आठ से दस किलो, देसी की दस से बारह किलो, स्पेसिंग खरीफ में साठ गुणा बीस और रबी व बसंत में पैंतालीस गुणा बीस सेंटीमीटर रखते हैं। अब एक किस्म है यानी सूरजमुखी की कौन सी किस्म इंपॉर्टेंट है, एम एस एफ एच आठ, बी एस एच एक, ज्वालामुखी, दिव्यमुखी, सनराइज सिलेक्शन, उर्मा विरेग, विनिमय eight nine three one, G A U C H one, ये हाइब्रिड किस्में है, जी ए you C H one और जी सी एच टू और जी सी एच फाइव तीनों हाइब्रिड किस्में हैं। यानी इसकी जो किस्में हैं एम एस एफ एच आठ, बी एस एच एक, ज्वालामुखी, दिव्यमुखी, सनराइज सिलेक्शन, उर्मा विरेक, विनिमक नब्बे तैतीस, जी ए you C H एक, जी सी एच दो, जी सी एच पाँच। अब ओपन पोलिनेटेड किस्में कौन कौन सी है इसकी, देखो ये तो याद रखना ही है आपको कौन कौन सी किस्में है इसकी। इसके अलावा कभी घुमा के भी पूछ लेते हैं इस निम्न में से सूरजमुखी कौन सी ओपन पोलिनेटेड वेराइटी है, ओपन पोलिनेटेड किस्म है। तो ओपन पोलिनेटेड किस्म है मॉडर्न सूर्या इसी अड़सठ चार सौ चौदह, मॉडर्न सूर्या इसी अड़सठ चार सौ चौदह। अब है सिंचाई प्रबंधन यानी इरिगेशन मैनेजमेंट, यानी इसमें सिंचाई की कौन कौन सी क्रांतिक अवस्था है। तीन अवस्थाएं इसमें इंपॉर्टेंट है। पहली है 20 से 25 दिन बाद, दूसरी 75 दिन बाद, तीसरी लगभग 110 दिन बाद या 100 से 110 दिन बाद, 90 दिन बाद भी आ सकती है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ऑफ, जो क्रॉप सिचुएशन क्या होती है उसके आधार पर फसल कितने दिन की किस्म में पकने वाली। तो 20 से 25 दिन बाद में क्या आती है, यानी ये याद रख सकते हो कि बड इनिशिएशन, फ्लावरिंग और पॉड फॉर्मेशन या फली बनते या फल फूल बनते समय तीन सिंचाई की अवस्थाएं होती है। बड इनिशिएशन यानी बड यानी कली का इनिशिएशन निकलना है, कली का निकलते समय, कली का निकलते समय। दूसरी होती है पुष्पन, पुष्पन को बोलते हैं फ्लावरिंग समय। तीसरी बोलते हैं फल, तो इसके जो फली या फल होते हैं, फली ने आकर फल होता है, बाकी जैसे मूंगफली में फली निर्माण कह सकते हैं, मूंग में फली निर्माण कह सकते हैं, तो इसमें क्या फली नहीं होती है, फल होता है। इसके फल को कैपिटुलम या मुंडक बोलते हैं, इसलिए बोलते हैं कैपिटुलम फॉर्मेशन के समय या कैपिटुलम बनते समय या मुंडक बनते समय। तो तीन अवस्थाएं होती है, बड इनिशिएशन या कली का निकलना, पुष्पन या फ्लावरिंग, फल या कैपिटुलम बनते समय। ये एक वैसे भी सिंचाई का इंडिकेटर प्लांट है, अन्य पौधों में सूचक पौधा भी है। अब है उर्वरक प्रबंधन यानी फर्टिलाइजर मैनेजमेंट। 60 से 80 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस, 40 किलोग्राम पोटेशियम की आवश्यकता होती है। एक इंपॉर्टेंट और आवश्यक चीज यह है कि बोरोन की कमी से चेपिंग होता है। वैसे ये बोरोन का सूचक पौधा भी है क्योंकि बोरोन की कमी को ये पौधा जल्दी शो कर देता है। तो बोरोन कमी से चेपिंग होता है। चेपिंग या चेपिनेस में क्या होता है, दाने नहीं भरते हैं, दाने नहीं भरते हैं यानी खाली रह जाते हैं। तो इसके लिए क्या होता है, बोरेक्स 0.2% का छिड़काव करते हैं। क्या करते हैं, बोरेक्स जीरो, बोरेक्स 0.2% का छिड़काव करते हैं। और वैसे भी ये बोरोन का इंडिकेटर सूचक पौधा है। तो 60 से 80 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस, 40 किलोग्राम पोटेशियम की आवश्यकता होती है। बोरोन की कमी से चेपिंग होती है या चेपिनेस जिन दाने नहीं भरते हैं उसके लिए बोरेक्स 0.2% का छिड़काव करते हैं। ये बोरोन का सूचक पौधा है। अब है खरपतवार प्रबंधन यानी वीड मैनेजमेंट, और वीड मैनेजमेंट के चैप्टर में ये पढ़ते हैं उस फसल का मुख्य खरपतवार कौन सा है, कौन सा खरपतवार नाशक काम लेते हैं। इसका कोई विशेष खरपतवार नहीं है, सीजन के अनुसार खरीफ रबी में जो खरपतवार होते हैं अलग अलग सीजन के हिसाब से जहाँ इसकी खेती करते हैं उस हिसाब से वो पाए जाते हैं। कौन से खरपतवार नाशक काम लेते हैं, या तो फ्लूक्लोरलिन या पेंडामेथलिन या एलाक्लोर जिसको लासो बोलते हैं। फ्लूक्लोरलिन लेना हो तो पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी, पेंडामेथलिन लेता हूँ तो पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी, एलाक्लोर लेना तो डेढ़ के जी यानी प्रति हेक्टेयर मात्रा है। फ्लूक्लोरलिन का हमेशा प्रयोग बुआई से पहले करते हैं, पेंडामेथलिन का हमेशा बुआई के बाद अंकुरण से पहले, चाहे कोई सी भी फसल हो, और एलाक्लोर का बुआई के बाद अंकुरण से पहले। तो वीड मैनेजमेंट में तीन प्रकार के वीडीसाइड हर्बिसाइड काम लेते हैं, फ्लूक्लोरलिन, पेंडामेथलिन, एलाक्लोर। मात्रा इनकी पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी, पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी, इसकी डेढ़ के जी। फ्लूक्लोरलिन बुआई से पहले, पेंडामेथलिन बुआई के बाद अंकुरण से पहले, और एलाक्लोर बुआई के बाद अंकुरण से पहले। अब यानी डिजीज में बीमारियां कौन सी, हालांकि कोई इंपॉर्टेंट इतनी डिजीज नहीं है एग्जाम में लाइक, फिर भी इसकी दो बीमारियां, अल्टरनेरिया ब्लाइट, ब्लाइट या अंगमारी, दूसरी है चारकोल रोट। अल्टरनेरिया ब्लाइट एक कवक जनित रोग है और चारकोल रोट भी एक क्या है, कवक जनित रोग। क्वेश्चन आता है कवक जनित है या जीवाणु जनित है क्या है, क्योंकि कृषि पर्यवेक्षक और संयुक्त प्रवेश परीक्षा agriculture का एक बेसिक एग्जाम है, तो जनरली यही क्वेश्चन आता है कि कवक से होती है, एक जीवाणु से होती है या कौन सा कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है। तो अल्टरनेरिया ब्लाइट एक कवक जनित रोग है, चारकोल रोट भी एक कवक जनित रोग है। अल्टरनेरिया ब्लाइट कौन से कवक से होती है, अल्टरनेरिया हेलिएंथी, अल्टरनेरिया हेलिएंथी, हेलिएंथी। यह होता है मैक्रोफोमिना फेजियोली, इसको यहां लिख देता हूं मैक्रोफोमिना फेजियोली। तो अल्टरनेरिया ब्लाइट या अंगमारी जो अल्टरनेरिया हेलियंथी नाम के कवक से होती है, चारकोल रोट यानी मैक्रोफोमिना फेजियोली होती है, मैक्रोफोमिना फेजियोली नाम के कवक से, दोनों ही कवक जनित बीमारियां हैं। चारकोल रोट बीमारी में क्या होता है, हमेशा एक ब्लैक रंग का पाउडर जम जाता है, चाहे किसी भी फसल में हो तने के अंदर, तो इसलिए इसको चारकोल रोट यानी काले रंग का पाउडर फंगस का पाया जाता है, इसलिए इसको चारकोल रोट नाम दिया है। ब्लाइट का मतलब होता है किसी फसल में हो, डेथ ऑफ टिश्यू भी मान सकते हैं, यानी उसमें अंग नष्ट हो जाते हैं, अंगमारी बोलते हैं। दो कीट इसमें इंपॉर्टेंट है, कीट में से एक तो कीट है, दूसरा पक्षी है। एक तो शीर्ष भेदक यानी हेड बोरर, इसका नाम है हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा। वही जो चने में ग्राम पॉड बोरर था, मूंग में होता था पॉड बोरर फली भेदक, वही कीट है हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा, यही आपके कपास में भी पाया जाएगा। तो जो शीर्ष भेदक या हेड बोरर जो कीट है उसका नाम है हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा। इसके अलावा एक कीट नहीं, एक पक्षी है तोता या पैरट। तोते सब जानते हो, ये क्या करते हैं, सूरजमुखी का जो फूल ओपनली होता है उसमें से दाने चुग जाते हैं, यानी ये बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम है। क्वेश्चन आता है तोतों की जो समस्या है वो किस फसल में सबसे ज्यादा समस्या है, सूरजमुखी में। क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। अब है उपज, इसकी उपज लगभग 15 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। भंडारण स्टोरेज 9% से कम नमी पर करना चाहिए। धन्यवाद साथियों।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Agrians Classes में। हमेशा की तरह अपन पढ़ रहे हैं तिलहनी फसलें। तिलहनी फसलों में कुछ फसलों का अपन ने अध्ययन किया है पहले, जैसे मूंगफली, सरसों, रेपसीड है, मस्टर्ड। उसी प्रकार आज की फसल है तिल यानी सीसेमम। यह भी एक इंपॉर्टेंट फसल है क्योंकि तिल का तेल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसे गरीबों के घी का एक दूसरा रूप होता है, इसलिए इसका तिलहनी फसलों की दृष्टि से, उपयोग की दृष्टि से तथा एग्जाम की दृष्टि से भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फसल है। तो आइए साथियों इसका अध्ययन करते हैं। तिल जो एक तिलहनी फसल है ना, तेल वाली फसल है, इसका जो इंग्लिश नेम है वो सीसेम, S C S A M E, sesame. अब हर फसल में पढ़ने से पहले उसकी पढ़ते हैं बायोलॉजी, यानी उसका वैज्ञानिक नाम क्या है, उसका फैमिली कौन सी है, टू एन कितने हैं, परागण कौन सा है, पुष्पक्रम कौन सा है, फल कैसा है, बीज कैसा है। उसके बाद में उसकी पढ़ते हैं पैकेज ऑफ प्रैक्टिस, यानी उसकी खेती कैसे करते हैं। तो सबसे पहले इसका पढ़ते हैं वैज्ञानिक नाम यानी साइंटिफिक नेम सीसेमम इंडिकम। कुल यानी इसकी फैमिली कौन सी है, कुल या फैमिली कौन सी है, पेडिलिएसी। उत्पत्ति यानी इसका ओरिजिन पैलेस कहाँ है, यानी इसका उत्पत्ति स्थल कहाँ माना गया है, अफ्रीका में। टू एन, टू एन का मतलब नंबर ऑफ क्रोमोसोम, यानी गुणसूत्रों की संख्या कितनी है उसको टू एन से प्रदर्शित करते हैं। तिल में कितनी है, छब्बीस, यानी किसमें, सीसेमम इंडिकम। अपन अलग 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 पढ़ेंगे कौन सी सीसेमम की प्रजाति में कितनी होती है। अपन सीसेमम इंडिकम पढ़ रहे हैं तो उसमें कितने हैं, छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स। परागण यानी पोलिनेशन, यानी परागण या पोलिनेशन का मतलब पुष्प के नर भाग से पराग कणों का पुष्प के मादा भाग यानी वर्तिकाग्र तक जाना परागण या पोलिनेशन कहलाता है। इसमें होता है स्वपरागण यानी सेल्फ पोलिनेशन। पुष्पक्रम यानी इनफ्लोरेसेंस कौन सा है, रेसिम। फल का प्रकार कैप्सूल, देखो ये होते हैं कैप्सूल तिल के, तिल के फल ऐसे होते हैं, इनको फल का प्रकार होता है कैप्सूल, जैसे भिंडी में होता है। और एक कैप्सूल के अंदर 50 से 100 बीज होते हैं लगभग। इसके जो पुष्प होते हैं फ्लावर, वो सफेद से पर्पल यानी बैंगनी colour, white to purple colour के होते हैं। और फ्लावर ओपन यानी पुष्प ओपन यानी जो पुष्प के खुलने की प्रक्रिया है वो सुबह के समय होती है, 5 से 7 ए एम, यानी सुबह का 5 से 7 सम, जो समय होता है, 5 से 7 बजे के बीच का ए एम का, उस समय इसके पंचानवे प्रतिशत फ्लावर जो ओपन होते हैं वो सुबह के समय होते हैं। तो ये एक तिल का पौधे का डायग्राम, ये इसके कैप्सूल है यानी इसके फल कैसे होते हैं। तो तिल या सीसेमम, वैज्ञानिक नाम सीसेमम इंडिकम, कुल पेडिलिएसी, उत्पत्ति अफ्रीका, टू एन छब्बीस, परागण स्वपरागण, पुष्पक्रम रेसिम, फल का प्रकार कैप्सूल। अब है विश्व में अधिक कहाँ होते हैं, विश्व में अधिक तिल कहाँ होते हैं, इंडिया में अपने यहीं होते हैं। और इंडिया में यानी भारत में अधिक तिल कहाँ होते हैं, अपने यहाँ राजस्थान में ही होते हैं। राजस्थान में कहाँ अधिक होते हैं, वर्तमान में पाली में अधिक होते हैं। कहाँ होते हैं? पाली में अधिक होते हैं। डाटा उत्पादन, डाटा प्रोडक्शन जो डाटा होते हैं वो हमेशा बदलते रहते हैं। तो एग्जाम से पहले हमेशा आपको नई पीडीएफ जो डाटा की होती है वो अलग से उपलब्ध कराई जाती है। तो विश्व में अधिक भारत में तिल होते हैं, भारत में अधिक तिल कहाँ होते हैं? राजस्थान में। राजस्थान में अधिक कहाँ होते हैं? पाली में। एक चीज ये है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, कि तिल में सीसेमोल पाया जाता है तेल में, जिससे इसको लंबे समय तक भंडारण किया जा सकता है। और जो तिल के तेल में सुगंध आती है, एरोमा आती है, वो एसिटाइल पायरेजाइन के कारण होती है। तो जो दो पदार्थ हैं, दो रसायन है, दोनों का अलग अलग काम, यानी तिल में सीसेमोल भी पाया जाता है और एसिटाइल पायरेजाइन भी पाया जाता है। जो सीसेमोल पाया जाता है उसका काम है तिल को लंबे समय तक भंडारण, यानी लॉन्ग स्टोरेज जो रखना है, लंबे समय तक भंडारण में तिल का तेल खराब नहीं होता, उसका कारण यह है कि तिल में सीसेमोल पाया जाता है। दूसरा रसायन है एसिटाइल पायरेजाइन, इसका काम यह है तिल के तेल में एक विशेष प्रकार की सुगंध पैदा होती है, वो होती है एरोमा या सुगंध, वो होती है एसिटाइल पायरेजाइन के कारण। अब तिल को क्या क्या बोलते हैं? गरीबों का घी किसको बोलते हैं? तिल को, यानी गरीबों के लिए घी का दूसरा ऑप्शनल है, दूसरा फॉर्म है। ये क्वेश्चन बोर्ड में जिंगेली, तिल को जिंगेली बोलते हैं। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कई बार ऐसे पूछते हैं ना, तिल का वैज्ञानिक नाम सिसेमम इंडिकम है। बहुत बार एग्जाम में सीधा पूछ लेते हैं कि जिंगेली का वैज्ञानिक नाम क्या है, जिंगली की मुख्य डिजीज कौन सी है, फाइलोइड डिजीज तिल में होती है, तो ऐसे तिल ने देखे ऑप्शन में क्या होता है, जिंगेली। तो ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तिल का दूसरा नाम जिंगेली है, G I N G E W I, जिंगली जो है ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसके अलावा इसको बेनिसीड बोलते हैं। और तिलहनी फसलों की रानी, queen of oil seed, queen of oil seed crop, यानी जो तेल वाली फसलें होती है, तिलहनी फसलें, उनकी रानी है, तिलहनी फसलों की रानी। तो तिल गरीबों का घी भी बोलते हैं, तिल का दूसरा नाम जिंगेली या बेनिसीड है, यह तिलहनी फसलों की रानी यानी queen of oil seed crop है। परीक्षण भार, परीक्षण भार का मतलब होता है एक हजार बीजों का वजन, यानी टी डब्ल्यू, ये कह सकते हैं टेस्ट वेट, क्या बोलते हैं इंग्लिश में, टेस्ट वेट। परीक्षण भार का मतलब होता है एक हजार दानों का वजन, कितना होता है, लगभग तीन से चार ग्राम या दो से, यानी एवरेज तीन ग्राम माना गया है। तिल में तेल की मात्रा, क्योंकि तिल क्या है, तिलहनी फसल है, क्या है, तिलहनी फसल, तो तिलहनी फसलों में तेल का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। तो तिल में तेल की मात्रा पैंतीस से चौपन प्रतिशत होती है, थर्टी फाइव से फिफ्टी फोर। और एक ध्यान रखना, जो सफेद बीज वाले तिल होते हैं उनमें तेल ब्लैक सीड वाले, जो काले रंग के बीज वाले तिल होते हैं, उनसे सफेद बीजों में तेल हमेशा अधिक होता है। तो तेल की मात्रा पैंतीस से चौपन प्रतिशत, जबकि प्रोटीन होती है अठारह से बीस प्रतिशत। और ये जो प्रोटीन का मेजर पार्ट होता है वो ग्लोब्यूलिन के रूप में होता है, यानी इस रूप में प्रोटीन ज्यादा होती है। तो तिल को गरीबों का घी बोलते हैं, जिंगली बोलते हैं, बेनीसीड बोलते हैं, तिलहनी फसलों की रानी यानी queen of oil seed crop बोलते हैं। परीक्षण भार तीन ग्राम, तेल की मात्रा पैंतीस से चौपन प्रतिशत और प्रोटीन अठारह से बीस प्रतिशत, इनमें उसमें भी मेजर रूप से ग्लोब्यूलिन नाम की प्रोटीन पाई जाती है।
अब होता है क्रोमोसोम के आधार पर तिल का वर्गीकरण किया गया है। किसके आधार पर? क्रोमोसोम। हालांकि अपन मेनली कौन सा पढ़ रहे हैं, सीसेमम इंडिकम, उसमें होता है टू एन बराबर छब्बीस। इसके अलावा सीसेमम प्रोस्टेटम और सीसेमम एंगुलस में होते हैं टू एन बराबर बत्तीस। सीसेमम ऑक्सीडेंटेज और सीसेमम रेडिएटम में होते हैं टू एन बराबर चौसठ। ये सीसेमम की प्रजाति है, लेकिन अपन किसका अध्ययन कर रहे हैं, कौन सी खेती करते हैं, सीसेमम इंडिकम टू एन बराबर छब्बीस। इसलिए वहां सीसेमम इंडिकम में टू एन बराबर छब्बीस बताया था। तो टू एन छब्बीस में होता है सीसेमम इंडिकम, सीसेमम मेलासारिकम, और टू एन बत्तीस वाले में होते हैं टू सीसेमम प्रोस्टेटम और सीसेमम एंगुलस, और टू एन चौसठ में होते हैं सीसेमम ऑक्सीडेंटेज और सीसेमम रेडिएटम। तो मेनली कौन सा है, सीसेमम इंडिकम और टू एन छब्बीस। अब है जलवायु। जब कोई खरीफ की फसल है तो जलवायु गर्म, रबी की है तो ठंडी। तो तिल खरीफ की फसल है, जलवायु क्या होगी, गर्म। शुष्क खेती की जा सकती है, इसलिए गर्म है शुष्क। अब है टेम्परेचर, जलवायु में भी टेम्परेचर, तापमान। कुछ पौधों को एक विशेष अवस्था के लिए विशेष रेंज की आवश्यकता होती है तापमान के, जैसे जर्मिनेशन, अंकुरण के लिए, मतलब जर्मिनेशन के लिए, जर्मिनेशन के लिए तिल के जर्मिनेशन के लिए चौबीस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त रहता है। बढ़वार यानी ग्रोथ के लिए कितना, सत्ताईस से लेकर तैंतीस डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त रहता है। जलवायु, क्लाइमेट गर्म एवं शुष्क, तापमान अंकुरण के लिए या जर्मिनेशन के लिए चौबीस से सत्ताईस और बढ़वार या ग्रोथ के लिए सत्ताईस से तैंतीस डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त रहता है। अब है सोविंग। सोविंग में यानी बुआई में हमेशा क्या अध्ययन करते हैं कि उस फसल का बुआई समय क्या है, बीज दर क्या है, कितनी दूरी पर बीज बोते हैं, यानी स्पेसिंग क्या है, तीन चीजों का होता है। या बीजोपचार का भी अध्ययन करते हैं। तो सोविंग का मतलब बुआई का समय, टाइम ऑफ सोविंग क्या है, जून जुलाई, यानी ऑनसेट ऑफ मानसून, मानसून के आगमन पर जून जुलाई में तिल की बुआई करते हैं। अगला है बीज दर कितना काम लेते हैं। देखो नॉर्मली क्वेश्चन पूछा जाए सीड रेट क्या है, बीज दर क्या है, बीज दर यानी seed rate. Normally seed rate पूछी जाए तिल की तो तीन से चार किलो प्रति हेक्टेयर। लेकिन आजकल एग्जाम में बड़े कंफ्यूज सा क्वेश्चन पूछते हैं। तिल दो प्रकार के होते हैं, शाखा युक्त व शाखा रहित। इसमें शाखा ही होती है, शाखा युक्त, शाखा रहित जिसमें अलग से शाखा नहीं होकर सीधी वृद्धि करता है। तो जो शाखा युक्त होते हैं बीज, ऐसे क्वेश्चन आए कि तिल की बीज दर कितनी है, जैसे क्वेश्चन आए तिल की बीज दर कितनी होती है, ठीक है, तो इसका आंसर जाएगा तीन से चार किलो। लेकिन यहां लिखा हुआ है शाखा युक्त, तो शाखा युक्त तिल की बीज दर दो से ढाई किलो, और यहां लिखा जाए शाखा रहित, तो शाखा रहित की बीज दर चार से पांच किलो प्रति हेक्टेयर। तो इसको आपको अलग अलग याद रखना है कि बीज दर सीड रेट सिंपल पूछी जाए तो तीन से चार किलो, लेकिन शाखा युक्त और शाखा रहित की अलग अलग पूछी जाए तो शाखा युक्त तिल की दो से ढाई किलो, शाखा रहित की चार से पांच किलो प्रति हेक्टेयर।
अब स्पेसिंग यानी पंक्ति से पंक्ति की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी कितनी रखते हैं। स्पेसिंग हमेशा सेंटीमीटर में सौ होती है, किसमें? सेंटीमीटर में। तो स्पेसिंग तीस गुणा दस सेंटीमीटर। बीजोपचार यानी सीड ट्रीटमेंट, यानी बीज में कौन सी दवाई मिलानी चाहिए, या तो थायरम या बेविस्टिन। बेविस्टिन का दूसरा नाम कार्बेंडाजिम होता है, कार्बेंडाजिम। थायरम हो तो तीन किलोग्राम प्रति किलो के हिसाब से मिलाना है और बाविस्टिन मिलाना हो तो ढाई ग्राम, ढाई ग्राम प्रति किलो, और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का मिलाना तो दो ग्राम प्रति किलो बीज। क्या बीज, यानी एक किलो तिल का बीज हो तो थायरम लेते हैं तो तीन ग्राम लेते हैं, किसी भी फसल में लो, और बाविस्टिन लो किसी भी फसल में ढाई से तीन ग्राम के लगभग लेते हैं, और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन दो ग्राम प्रति किलो बीज में काम में लेते हैं। और बीजोपचार किसी भी फसल में होता है, बीजोपचार का कर्म यही होता है एफ आई आर, यानी पहले फंजीसाइड, फिर इंसेक्टिसाइड, फिर राइजोबियम यदि एप्लीकेबल हो या एजोटोबैक्टर हो तो उसका प्रयोग करते हैं। तो टाइम ऑफ सोविंग, बुआई का समय जून जुलाई, बीज दर तीन से चार किलो प्रति हेक्टेयर, शाखा युक्त की दो से ढाई किलो, शाखा रहित की चार से पाँच किलो, स्पेसिंग तीस गुणा दस, बीजोपचार में थायरम, बेविस्टिन और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का प्रयोग करते हैं। अब है वेराइटीज यानी किस्में, यानी तिल की इंपॉर्टेंट किस्में कौन सी है। एक तिल दो प्रकार का होता है, शाखा युक्त व शाखा रहित। तो शाखा युक्त की किस्में टी सी पच्चीस, आर टी चालीस, आर टी एक सौ पच्चीस, आर टी छियालीस, आर टी एक सौ सत्ताईस, प्रगति जिसका दूसरा नाम एम टी एक सौ पिचहत्तर है, टी सी तेरह, चेतक। और जो शाखा रहित की इंपॉर्टेंट किस्म है वो सी पचास या प्रताप, ये इसकी फेमस किस्म है। तो किस्मों में शाखा युक्त तिल की किस्में हैं टी सी पच्चीस, आर टी चालीस, आर टी एक सौ पच्चीस, आर टी छियालीस, आर टी एक सौ सत्ताईस, प्रगति और टी सी तेरह और चेतक। और शाखा रहित तिल की इंपॉर्टेंट किस्म सी पचास जिसका दूसरा नाम प्रताप है। अब एक अलग से किस्म है कि आर टी तीन सौ इक्यावन, ये इसलिए अलग से है कि तिल की चार कली वाली फली की ये किस्म है। अब है वीड मैनेजमेंट, खरपतवार प्रबंधन। तो हर फसल में जो वीड मैनेजमेंट का चैप्टर होता है खरपतवार प्रबंधन का, उसमें साथ ही अपन ये अध्ययन करते हैं कि उस फसल का मुख्य खरपतवार कौन सा है और मुख्य खरपतवार नाशी कौन से हैं, तो उनकी कितनी मात्रा में कब लेते हैं। तिल का कोई अलग से खरपतवार नहीं है, खरीफ की फसल है तो खरीफ के मौसम में होने वाले सभी खरपतवार होते हैं। कौन सा खरपतवार नाशी काम में लेते हैं? फ्लूक्लोरलिन या पेंडामेथलिन। फ्लूक्लोरलिन लेता हो तो पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी और पेंडामेथलिन लेना हो तो पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी। फ्लूक्लोरलिन हमेशा बुआई से पहले काम में लेते हैं, जबकि पेंडामेथलिन बुआई के बाद वे अंकुरण से पहले प्रयोग करते हैं। अब है सिंचाई प्रबंधन एंड इरिगेशन मैनेजमेंट, यानी सिंचाई प्रबंधन के चैप्टर में यह अध्ययन करते हैं कि सिंचाई की क्रांतिक अवस्थाएं कौन सी है। सामान्यतः तिलहनी फसलों में पुष्पन व फली बनते समय सिंचाई करते हैं हमेशा, जबकि दलहनी फसलों में पुष्प आने से पूर्व यानी प्री फ्लावरिंग व पॉड फॉर्मेशन फली बनने पर करते हैं, जबकि तिलहनी यानी तेल वाली में पुष्पन व फली में ये तो करते ही है, इसके अलावा कोई अलग से क्रांतिक अवस्था होती है तो, तो तिल की दो क्रांतिक अवस्थाएं, पुष्प आते समय यानी फ्लावर आते समय तो फ्लावरिंग, फली बनने को पॉड फॉर्मेशन। लेकिन तिल में जो क्या होता है, फल को बोलते हैं कैप्सूल, इसलिए इसकी जगह लिखा हुआ मिलेगा कैप्सूल फॉर्मेशन, यानी कैप्सूल बनते समय, क्योंकि तिल के फल को क्या बोलते हैं, कैप्सूल। उर्वरक प्रबंधन यानी फर्टिलाइजर मैनेजमेंट, तो नाइट्रोजन कितनी चाहिए, 40 किलो, फास्फोरस कितनी चाहिए, 50 किलो प्रति हेक्टर, सॉरी 25 किलो, नाइट्रोजन 40 किलो और फास्फोरस 25 किलो। तीसरी चीज ये है कि जिप्सम 250 किलो प्रति हेक्टर देना चाहिए, क्योंकि तेल वाली फसलों में 40 किलोग्राम सल्फर प्रति हेक्टर दे सकते हैं या 250 किलोग्राम प्रति हेक्टर जिप्सम देनी चाहिए, क्योंकि ये कैल्शियम और सल्फर का एक सस्ता स्रोत है और मृदा सुधारक भी है, इसलिए सभी तिलहनी फसलों में 250 किलोग्राम जिप्सम प्रति हेक्टर देना चाहिए। अब है बीमारियां, यानी तिल की मुख्य बीमारियां कौन सी हैं। पहले अपन पढ़ रहे हैं फाइलोइडी। exam की दृष्टि से अपन ये पढ़ते हैं कौन सी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डिजीज होती है और कौन सा क्वेश्चन आ सकता है। कौन सी बीमारी है, फाइलोइडी। जो फाइलोइडी बीमारी है तो हर बीमारी में पढ़ते हैं वो विषाणु जनित है या जीवाणु जनित है या कवक जनित है या किससे है, तो ये एमएलओ से होती है, यानी माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा लाइक ऑर्गेनिज्म किससे होती है, माइकोप्लाज्मा से होती है। देखो जितनी भी विषाणु यानी वायरस, वे माइकोप्लाज्मा से होने वाली बीमारियां होती है, उन बीमारियों में हमेशा वाहक होता है और वाहक कोई ना कोई कीट होता है। तो फाइलोइडी एक माइकोप्लाज्मा जनित रोग है और माइकोप्लाज्मा के लिए वाहक कौन सा है, इसमें लीफ हॉपर नाम का कीट इसमें वाहक का कार्य, वेक्टर का कार्य करता है। हमेशा अगेती बुआई करने से फाइलोइडी की संभावना अधिक होती है। होता क्या है इस बीमारी में, ये जैसे प्लांट है, इसका जो ये वाला पार्ट है ऊपर वाला, ये गुच्छा मुच्छा हो जाता है। क्या हो जाता है, गुच्छा मुच्छा, एक बंशनुमा हो जाता है और आगे इसकी वृद्धि रुक जाती है। यानी तिल का जो ऊपर, तिल के पौधे का ऊपर वाला पोर्शन है, जैसे तिल के पौधे की हाइट है उसमें ऊपर वाला पोर्शन है, वो पत्ते इकट्ठे हो जाएंगे, क्लस्टर टाइप में, बंच टाइप में, गुच्छे टाइप में हो जाते हैं। तो इस बीमारी में एक गुच्छे नुमा पौधा हो जाता है ऊपर से, और ये फाइलोइडी एक माइकोप्लाज्मा जनित रोग है और माइकोप्लाज्मा का वाहक है लीफ हॉपर, और अगेती बुआई से हमेशा फाइलोइडी की संभावना अधिक होती है। हालांकि नियंत्रण में या किसी फसल बीमारी का यह नहीं पढ़ा रहा हूं, क्योंकि वो अलग से चैप्टर पढ़ाऊंगा कौन सी बीमारियों का क्या नियंत्रण है। जैसे जितने भी विषाणु जनित रोग होते हैं या माइकोप्लाज्मा से, उनका नियंत्रण यही है कि उनके वाहक को नियंत्रण करना। वाहक क्या है, जैसे लीफ हॉपर है तो लीफ हॉपर मारने के लिए कौन सा कीटनाशी काम लेते हैं वो अपन अलग से अध्ययन करेंगे। भाई एफिड के लिए कौन सा लेते हैं, जेसिड के लिए कौन सा लेते हैं, थ्रिप्स के लिए कौन सा लेते हैं, दीमक के लिए कौन सा लेते हैं, उसका अपन अलग से अध्ययन करेंगे। अब है पर्ण कुंचन लीफ कर्ल। एक बीमारी थी फाइलोइडी, दूसरी कौन सी है पर्ण कुंचन। पर्ण यानी लीप, कुंचन यानी कर्ल, यानी पत्तियों का मुड़ना, पत्तियां का कुंचन होना, लीप का फोल्ड होना, पत्तियों का मुड़ना, ये भी एक विषाणु जनित रोग है, टीएमवी विषाणु से। क्या है टीएमवी? एक विषाणु, तंबाकू मोजेक विषाणु। क्या है? तंबाकू मोजेक विषाणु, विषाणु यानी वायरस। और जितने भी वायरस या माइकोप्लाज्मा से होने वाले रोग, उनके लिए किसकी आवश्यकता होती है? वाहक की। और इसमें वाहक है एफिड यानी चेंपा या मोइला, एफिड की।
ठीक है, तो दो बीमारियां हैं, पहली फाइलोइडी जो माइकोप्लाज्मा से होती है, दूसरी बीमारी जो पर्ण कुंचन पत्तियां मुड़ जाती है, विषाणु जनित रोग है, तंबाकू मोजेक विषाणु से होता है, इसका वाहक क्या है? एफिड। अब है कीट, यानी तिल में कौन से कीट इंपॉर्टेंट है? दो कीट इंपॉर्टेंट है, पत्ती भेदक और तिल होक मोथ। पत्ती भेदक यानी लीफ वेबर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लीफ होक, तिल होक मोथ और पत्ती भेदक कीट। जो तिल होक मोथ कीट है उसका साइंटिफिक नेम है एंट्रीगास्ट्रा कैटालोनालिस, और तिल होक मोथ है उसका नाम है एकेरेंसिया स्ट्राइक्स। तो पत्ती भेदक या लीफ वेबर का वैज्ञानिक नाम है एंटीगास्ट्रा कैटालोनालिस। पत्ती भेदक लीफ वेबर का नाम है एंट्रीगास्ट्रा कैटालोनालिस। ये पत्तियों को छेद कर देता है, भेद देता है। तिल होक मोथ जो ये कीट है, ये तिल का एक इंपॉर्टेंट कीट है और इसका नाम है एकेरेंसिया स्टाइक्स। क्योंकि ऑब्जेक्टिव exam जो होता है, जैसे कृषि परीक्षा है, संयुक्त प्रवेश परीक्षा, तो उसमें अपन को टू the point पढ़ना है, ऐसे नहीं आएगा तिल होक मोथ का वर्णन करो। एग्जाम में क्या क्वेश्चन आ सकता है, तिल होक मोथ किसका कीट है? तिल का। इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? एकेरेंसिया स्टाइक्स। इस टाइप से उपज या यील्ड कितनी है तिल की? लगभग चार पांच क्विंटल प्रति हेक्टेयर, यानी इतनी उपज हो सकती है। यील्ड पोटेंशियल होता है, छह क्विंटल हो सकती है, सात हो सकती है, ऐसा कुछ नहीं यील्ड फिक्स होती है, पोटेंशियल होता है। स्टोरेज जो होता है लगभग पाँच परसेंट से कम नमी पर करने पर इसकी लाइफ अधिक होती है, छः पर भी करते हैं लेकिन औसत माना गया पाँच परसेंट से कम नमी पर इसकी तेल की लाइफ ज़्यादा होती है। टीएमओ मिशन उन्नीस सौ छियासी में आया था और टेम्पो उन्नीस सौ छियासी में आया था। ये अलग से अपन योजनाओं में भी डिस्कस कर चुके हैं। ये तिलहनी फसलों से संबंधित थे। धन्यवाद साथियों। नमस्कार साथियों, agrians classes में आपका स्वागत है। अब अपन पढ़ेंगे तिलहनी फसलें यानी ऑयल सीड फसलें, जिनके सीड से ऑयल प्राप्त होता है, यानी जिनसे, जिनके बीज से तेल प्राप्त होता है, जो तेल उत्पादन के उद्देश्य से उगाई जाती है तिलहनी फसलें। तो आइए साथियों तिलहनी फसलों का अध्ययन करते हैं। उनमें सबसे पहले अपन पढ़ेंगे मूंगफली यानी ग्राउंड नट की फसल। पहले पढ़ते हैं तिलहनी फसलों के बारे में बेसिक परिचय। तिलहनी फसलें यानी ऑयल सीड, ऑयल यानी जिससे ऑयल प्राप्त होता है, क्या होता है? तेल प्राप्त होता है। किस पार्ट से? पौधे के सीड वाले, बीज वाले प्राप्त से, इसलिए कहते हैं ऑयल सीड या तिलहनी फसलें। तो तिलहनी फसलों का उनका मुख्य अवयव होता है तेल कितना होता है, ऑयल कितना होता है। तो इन तिलहनी फसलों के बारे में अपन अध्ययन करेंगे। मूंगफली जो ग्राउंड नट होती है उसमें 45% ऑयल या तेल प्राप्त होता है। कुसुम में कितना तेल होता है? 40% यानी 40%। और सूरजमुखी यानी सनफ्लावर में 45 से 50 यानी 45 से 50% तेल होता है। अलसी लिनसीड यानी 31 से 41 यानी 31 से 41% ऑयल होता है। सरसों में 33 से 47% और तिल में 35 से चौपन यानी 35 से 54% तेल होता है, जबकि सोयाबीन में 20% तेल होता है। अब नोट कीजिए, इन सब में तेल ज्यादा है, जबकि सोयाबीन में तेल कितना है? 20% ही तेल है, क्योंकि सोयाबीन में प्रोटीन ज्यादा होती है अब तिलहनी फसलों में जो तेल की मात्रा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जैसे दलहनी फसलों में प्रोटीन की मात्रा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दलहनी दाल के लिए यूज ली जाती है तो शरीर में प्रोटीन प्राप्त होती है, लेकिन तिलहनी फसलों का उद्देश्य ही तेल प्राप्त करना है, इसलिए उनका मुख्य अवयव ही तेल या ऑयल होता है। तो मूंगफली में 45%, कुसुम में 40%, सूरजमुखी में 45 से 50% और अलसी में 31 से 41% और सरसों में 33 से 47 और तिल में 35 से 54%, यानी 45, 40, 45 से 50, 31 से 41, 33 से 47, 35 से 54%। अब है सोयाबीन में 20% तेल होता है। सोयाबीन का क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है क्योंकि इसमें कुछ हटके है, बाकी में ज्यादा है, इसमें तेल की मात्रा कम है, यानी 20% तेल होता है। अब है प्रोटीन, दूसरा अवयव होता है तेल के बाद में प्रोटीन। तो मूंगफली में प्रोटीन होती है 26 यानी 26%, अलसी में होती है 36 यानी 36%, सरसों में होती है 35, तिल में होती है 18 से 20 यानी 18 से 20 परसेंटेज। अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा आपके exam में वो ये आएगा कि सोयाबीन में प्रोटीन कितनी होती है, 42%। देखिए सोयाबीन में तेल कम और प्रोटीन ज्यादा। सोयाबीन में तेल कितना था? सोयाबीन में तेल था मात्र 20%, 20 से 22% के लगभग, जबकि सोयाबीन में प्रोटीन कितनी है, 42। तो ये दोनों जो अवयव है सोयाबीन के, तेल 20 से 22% और प्रोटीन 42 यानी 42 परसेंटेज। इस क्वेश्चन को आप रट लो क्योंकि काफी बार exam में आ चुका है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब है तिलहनी फसलों के बारे में कि सबसे ज्यादा कौन सी तिलहनी फसल होती है। तो वैसे देखा जाए तो सबसे ज्यादा तिलहनी फसलों में जो खेती होती है वो मूंगफली की होती है, ग्राउंड नट की, फिर होती है सरसों, फिर उससे कम सोयाबीन और सूरजमुखी। यानी एक बढ़ते हुए क्रम में कि इधर से देखा जाए तो सूरजमुखी से ज्यादा सोयाबीन, सोयाबीन से ज्यादा सरसों और मूंगफली, यानी अधिक इसका मूंगफली, फिर सरसों, फिर उससे कम सोयाबीन, फिर उससे कम सूरजमुखी। तिलहनी फसलों का राजा यानी किंग ऑफ ऑयल सीड, तिलहनी फसलों का राजा, जैसे अपन ने पढ़ा था ना अनाज वाली फसलों का राजा, दाल वाली फसलों का राजा, दाल वाली अनाज वाली फसलों की रानी, मोटे अनाज का राजा, उसी प्रकार तिलहनी फसलों के राजा की उपाधि किस फसल को दी गई है, यानी king of oil seed, king यानी राजा, ऑयल सीड यानी तिलहनी। तिलहनी फसलों का राजा कौन है? सरसों। और तिलहनी फसलों की रानी क्वीन ऑफ ऑयल सीड, यानी क्वीन यानी रानी, क्वीन ऑफ ऑयल सीड यानी ऑयल सीड यानी तिलहनी फसलों की रानी कौन है? तिल, सिसेमम। कुछ जो स्कीम या प्रोजेक्ट चले थे तिलहनी फसलों पे, उनका अक्सर पूछा जाता है कि ये प्रोजेक्ट की फुल फॉर्म क्या है। टीएमओ, टी यानी टेक्नोलॉजी, एम यानी मिशन, ओ यानी ऑयल सीड, यानी technology mission on oil seed, यानी तिलहनी फसलों पर तकनीकी जो मिशन चला था, technology mission on oil seed 1986 में। कब? 1986 में। किन फसलों से संबंधित था? तिलहनी। यह आता है कि टीएमओ का संबंध, प्रोजेक्ट का संबंध किस फसल से? दलहनी, तिलहनी, अनाज वाली, चारे वाली, तो किससे था? तिलहनी। दूसरा इसकी फुल फॉर्म क्या है? Technology mission on oil seed. कब आया था? 1986 में, 1986। और इसके ऊपर जो जिस वैज्ञानिक ने, जिस साइंटिस्ट ने, जिस पर्सन ने कार्य किया था वो था पीवी सेनोई नाम के वैज्ञानिक का संबंध या साइंटिस्ट का संबंध किस प्रोजेक्ट से माना जाता है? टीएमओ से माना जाता है। और टीएमओ का किस पे कार्य हुआ था? टीएमओ में ऑयल सीड यानी तिलहनी फसलों पर कार्य हुआ था। क्वेश्चन आता है कि टीएमओ का जो संबंध है वो किन फसलों से? अनाज, दलहन, तिलहन, तो किससे है? तिलहन फसलों से। और कब आया था? 1986 में। किस साइंटिस्ट ने कार्य किया था? पीवी सेनोइन। फिर है सोपा। सोपा की फुल फॉर्म है सोयाबीन प्रोसेसर एसोसिएशन। ये मध्य प्रदेश में लागू हुआ था, एमपी में। और इसका संबंध किस फसल से है? सोयाबीन में। किस फसल से? सोयाबीन से। Full form soybean processor association Madhya Pradesh में। एक है आईटीसी, जो आईटीसी की फुल फॉर्म है इंडियन टोबैको कंपनी, आईटीसी यानी भारतीय तंबाकू कंपनी, ये आंध्र प्रदेश में है। माइको यानी महाराष्ट्र हाइब्रिड कंपनी, माइको। इन दोनों को इसलिए पढ़ाया जा रहा है कि आईटीसी और माइको है जो सूरजमुखी के बीज उत्पादन पर कार्य करती है। किस पर? यानी ये क्वेश्चन आता है सूरजमुखी बीज उत्पादन का संबंध पर यह अधिक कार्य किन दो कंपनियों ने किया था? आईटीसी और माइको। इंडियन टोबैको कंपनी और महाराष्ट्र हाइब्रिड कंपनी ने सूरजमुखी बीज उत्पादन पर किस फसल पर कार्य किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि माइको कंपनी ने या सूरजमुखी बीज उत्पादन पर किस कंपनी ने अधिक कार्य किया था? माइको ने किया था। अब तिलहनी फसलों में तिलहनी फसलें स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अपन ने पढ़ा था तिलहनी फसलों का बेसिक परिचय। अब तिलहनी फसलों में पहली फसल लेते हैं ग्राउंड नट या मूंगफली। ये तिलहनी फसलों में एक मुख्य फसल है, तो आइए इसका अध्ययन करते हैं। अपने पढ़ने का जो पैटर्न है वो ये है, पहले उस फसल की बायोलॉजी या बॉटनी पढ़ते हैं, यानी उसकी उत्पत्ति कहाँ है, उसका कुल कहाँ है, उत्पत्ति स्थान कहाँ है, टू एन कहाँ है, परागण कहाँ है, परागण सॉरी कौन सा होता है, स्वपरागण होता है, परपरागण होता है, क्यों होता है, उसके फल का प्रकार कौन सा होता है, उसके बाद में उसके पढ़ते हैं पैकेज ऑफ प्रैक्टिसेस, यानी उसकी खेती कैसे करते हैं। तो आइए साथियों स्टार्ट करते हैं। मूंगफली, इसको बोलते हैं ग्राउंड नट। क्या बोलते हैं? ग्राउंड नट। ग्राउंड यानी जमीन में जो नट होती है वो ग्राउंड नट। मंकी नट भी बोलते हैं, अर्थ नट और पी नट। ये नाम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप ऐसे सोचते हो कि मूंगफली का नाम क्या है, अराकिस हाइपोजिया। कभी ऐसे क्वेश्चन में पूछ ले अर्थ नट का नाम क्या है, पी नट का साइंटिफिक नेम क्या है, मंकी नट का नेम क्या है। तो जितना ग्राउंड नट नाम इंपॉर्टेंट है उतने नाम ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये आपको पहला क्वेश्चन मूंगफली पढ़ने से पहले याद रहना चाहिए। मूंगफली के अन्य नाम है ground nut, monkey nut, earth nut और पी नट। अर्थ यानी जमीन के जो पास में नट होता है, earth nut, monkey nut, ground nut और पी नट।
अब जो पहला पॉइंट पढ़ते हैं वैज्ञानिक नाम, यानी किस फसल का साइंटिफिक नेम क्या होता है। तो मूंगफली का साइंटिफिक नेम वैज्ञानिक नाम है अरेकिस हाइपोजिया। वैज्ञानिक नाम हमेशा दो शब्दों से मिलकर बना होता है। क्यों? क्योंकि वैज्ञानिक जो नामकरण की पद्धति थी वो द्विनाम पद्धति थी। उसके अनुसार क्या था कि कोई भी नाम जो है दो अक्षरों से बना होता है, जो अरेकिस व हाइपोजिया। इसमें जो अरेकिस है उसका शब्द है लेग्यूम, यानी लेग्यूमिनेसी की फसल है। और जो हाइपोजिया है इसका मतलब बिलो द ग्राउंड, यानी ग्राउंड से नीचे, यानी बिलो द ग्राउंड, यानी मूंगफली के कहाँ लगती है मूंगफली? जमीन के मूंगफली के दाने होते हैं, जो फल होते हैं वो जमीन के नीचे लगते हैं। इसलिए नाम अरेकिस हाइपोजिया, अरेकिस का मतलब लेग्यूम, यानी ये लेग्यूमिनेसी की फसल है। हाइपोजिया का मतलब बिलो द ग्राउंड, यानी जमीन के नीचे मूंगफली के फल लगते हैं। कुल यानी इसकी फैमिली कौन सी है, फैमिली या कुल कौन सी है? लेग्यूमिनेसिया सब कुल पेपिलिनियोसी। उत्पत्ति स्थान यानी कहां इस फसल का उद्गम स्थान माना गया है? ब्राजील में। टू एन बराबर कितने हैं? फोर्टी यानी चालीस। टू एन का मतलब नंबर ऑफ क्रोमोसोम, गुणसूत्रों की संख्या को टू एन से प्रदर्शित करते हैं। और मूंगफली की फसल में कितने होते हैं? फोर्टी या चालीस। परागण कौन सा होता है मूंगफली में? स्वपरागण। परागण का मतलब होता है किसी पुष्प के नर भाग से पराग कणों का उसी पुष्प के या दूसरे पुष्प के मादा भाग यानी वर्तिकाग्र तक पराग कणों का पहुंचना क्या होता है? पोलिनेशन या परागण। इसमें कैसा होता है? स्वपरागण। क्यों होता है? क्योंकि इसमें एक विशेषता होती है क्लिस्टोगेमी। क्लिस्टोगेमी का मतलब होता है कोई पुष्प हमेशा बंद ही रहता है, ओपन नहीं होता है। जब कोई पुष्प ओपन नहीं हो रहा है, बंद ही बंद रह रहा है, तो उसी पुष्प के नर भाग से उसी पुष्प के मादा भाग तक परागण जाएंगे, तो उसमें क्या हुआ? स्वपरागण। यानी क्लिस्टोगेमी यानी इस प्रकार की प्रवृत्ति होती है कि फूल बंद नहीं हो, ओपन नहीं होता है, पैक रहता है। जब फूल ओपन रहे, बंद रहेगा, हमेशा पैक रहेगा, तो उसमें पर परागण के चांसेस नहीं बनते हैं। हमेशा क्या होता है? स्वपरागण। यानी क्लिस्टोगेमी के कारण क्या होता है? स्वपरागण को बढ़ावा मिलता है और मूंगफली में होता है स्वपरागण। वैज्ञानिक नाम अरेकिस हाइपोजिया, कुल लेग्यूमिनेसी, उत्पत्ति स्थान ब्राजील, टू एन बराबर चालीस, परागण कौन सा है? स्वपरागण। अब है पुष्पक्रम यानी इनफ्लोरेसेंस कौन सा है? रेसिम। फल यानी इसका फ्रूट कैसा है? बोटनिकली क्या है फ्रूट? लोमेंटम। अब लोमेंटम कैसे हुआ? देखो जैसे इमली का फल देखा आपने, मूंगफली का देखा, जिनके फल ऐसे होते हैं काटने पर, यानी इस प्रकार यहाँ दाने होते हैं, जैसे मूंगफली ऐसी होती है उनको क्या कहते हैं? लोमेंटम। जैसे ये देखो, ये इस प्रकार का, इसमें ये दाने हैं। जैसे इमली में भी क्या है? लोमेंटम। तो इस प्रकार का जो फल होता है वो क्या होता है? लोमेंटम। तो मूंगफली में फल है लोमेंटम। सीड या ग्रेन यानी बीज जो दाना होता है उसको हमेशा कर्नल या गुलिया बोलते हैं। अंकुरण कौन सा होता है? हाइपोजियल। तो अपन पहले अंकुरण के बारे में पढ़ चुके हैं। अंकुरण दो प्रकार के होते हैं, इपीजियल व हाइपोजियल। तो इसमें कौन सा है? हाइपोजियल। सी थ्री पौधा है, यानी C three C four CAM plant है, इनमें से ये कौन सा है? सी थ्री। लघु दिवस पौधा है। हालांकि आपको रटने की आवश्यकता नहीं, खरीफ के जितने भी पौधे होते हैं वो लघु दिवस होते हैं, रबी के होते हैं वो दीर्घ दिवस होते हैं। गरीब का बादाम यानी poor man's almond of poor man, almond यानी बादाम, आलमंड ऑफ पुअर मैन यानी गरीबों का बादाम किस फसल को बोलते हैं? मूंगफली को। किस फसल को? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गरीब का बादाम मूंगफली को बोलते हैं। अब है परीक्षण भार। परीक्षण भार का मतलब होता है 1000 दानों का वजन। <coughs> तो हर फसल में अलग-अलग होता है। परीक्षण भार एक यूनिट है, unit weight of the 1000 seed, यानी 1000 दानों का वजन। तो मूंगफली में कितना होता है? 200 से 250 ग्राम। विश्व में अधिक मूंगफली कहाँ होती है? क्षेत्रफल की दृष्टि से इंडिया में, भारत में, उत्पादन की दृष्टि से कहाँ है? चीन में। भारत में अधिक कहाँ होती है? क्षेत्रफल की दृष्टि से आंध्र प्रदेश, उत्पादन की दृष्टि से गुजरात। राजस्थान में कहाँ अधिक होती है? बीकानेर में। तो विश्व में अधिक क्षेत्रफल भारत में, उत्पादन चाइना यानी चीन में। भारत में अधिक क्षेत्रफल आंध्र प्रदेश में और उत्पादन गुजरात में। राजस्थान में अधिक कहाँ है? बीकानेर में। तो भारत में उगाई जाने वाली तिलहनी फसलों में उत्पादन व क्षेत्रफल में मूंगफली क्या है? प्रथम स्थान है। सर्वाधिक उगाई जाने वाले क्षेत्रफल उत्पादन में तिलहनी फसलों में मूंगफली की फर्स्ट रैंक है। प्रति हेक्टेयर जो उत्पादकता है वो तमिलनाडु की अधिक है, यानी उत्पादन तो क्षेत्रफल आंध्र प्रदेश में, उत्पादन गुजरात में है। प्रति हेक्टेयर उत्पादन यानी औसत उत्पादन होता है, प्रति हेक्टेयर में कहाँ उत्पादन होता है उसे उत्पादकता बोलते हैं, वो कहाँ है? तमिलनाडु में। कहाँ है? 17 से कितनी है? 17 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टर। अब है एनआरसी। अपने जब बेसिक संस्थान पढ़े थे उनमें अलग-अलग एनआरसी पढ़ी थी। एनआरसी का मतलब होता है नेशनल रिसर्च सेंटर, यानी राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र। मूंगफली का राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र कहाँ है? जूनागढ़, गुजरात। मूंगफली होती है जो दो तरह की होती है, गुच्छे वाली और फैलने वाली। यानी एक मूंगफली होती है जो गुच्छे में होती है और एक मूंगफली होती है जो फैलती, स्प्रेड करती है। तो गुच्छे वाले को बोलते हैं बंच या इरेक्ट, और फैलने वाले को बोलते हैं स्प्रेड। यानी मूंगफली का पौधा या तो गुच्छे में होगा या फैलेगा, दो प्रकार का होता है। मूंगफली का नाम अरेकिस हाइपोजिया था, अरेकिस हाइपोजिया, अरेकिस हाइपोजिया। अब यदि गुच्छे वाली मूंगफली है तो उसका नाम है अरेकिस हाइपोजिया फास्टिगियोटा, और यदि फैलने वाली है तो अरेकिस हाइपोजिया प्रोक्यूम्बेंस नाम है। और जो गुच्छे वाली मूंगफली है वो 100 से 120 दिन में पकती है, जबकि फैलने वाली 130 से 140 दिनों में पकती है। जो फैलने वाली मूंगफली है, जो फैलने वाली, उसमें डोरमेंसी अधिक पाई जाती है। डोरमेंसी का मतलब देखो, कोई भी बीज यदि मर्द होता है यानी उसका एम्ब्रियो मरा हुआ है तो वो अंकुरण नहीं होता है, और जीवित होता है तो अंकुरण होता है। लेकिन किसी बीज का एम्ब्रियो जीवित होने के पश्चात भी अंकुरण नहीं होता तो वो होती है प्रसुप्त अवस्था या डोरमेंसी अवस्था, वो पाई जाती है फैलने वाली मूंगफली में प्रसुप्त अवस्था। तो इस प्रसुप्त अवस्था को तोड़ने के लिए कौन से रसायन काम में लेते हैं? मूंगफली में इथाइलिन क्लोराइड 0.7% या आई ए एन ए 5 से 10 पीपीएम का प्रयोग लेते हैं। पीपीएम यानी पार्ट पर मिलियन का गोल बनाते हैं।
तो एनआरसी राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र कहाँ है? जूनागढ़, गुजरात। मूंगफली दो प्रकार की होती है, गुच्छे वाली और फैलने वाली। गुच्छे वाली यानी बंच इरेक्ट और फैलने वाली को स्प्रेडिंग यानी स्प्रेड करने वाली। गुच्छे वाली का नाम है अरेकिस हाइपोजिया फास्टिगियोटा और फैलने वाले का नाम है अरेकिस हाइपोजिया प्रोक्यूम्बेंस। ये 100 से 120 दिन में फसल पकती है, जबकि ये कितने दिन में मैच्योर होती है? 130 से 140 दिन में। फैलने वाली मूंगफली में प्रसुप्त अवस्था यानी डोरमेंसी स्टेज पाई जाती है और प्रसुप्त अवस्था हटाने के लिए इथाइलिन क्लोराइड 0.7% या आईएए यानी इंडोल एसिटिक एसिड, एनएए यानी नेपलिन एसिटिक एसिड 5 से 10 पीपीएम यानी पार्ट पर मिलियन का प्रयोग करते हैं। अब है भारत में मूंगफली लाने का श्रेय किस वैज्ञानिक को जाता है? जेसुप फादर को। मूंगफली का जो वर्तमान में उपयोग है वो किस किस में है भारत में? भारत में जितनी मूंगफली यानी ग्राउंड नट का प्रोडक्शन होता है उसका 81% तो ऑयल के रूप में यानी तेल के रूप में प्रयोग हो जाती है, और जो बची हुई मूंगफली है उसकी 12% सीड के रूप में और 6% घरेलू प्रयोग के रूप में, 1% निर्यात के रूप में। यानी मूंगफली कितनी निर्यात होती है और ओनली मात्र 1% एक्सपोर्ट होती है। तो अधिक यूज किसमें हुआ? ऑयल या तेल के रूप में। सेलिंग प्रतिशत यानी छिलका उतारने के बाद जो दाने का प्रतिशत है वो 70 से 72% है। तो भारत में मूंगफली लाने का श्रेय जेसुप फादर को। मूंगफली का उपयोग तेल, बीज, घरेलू उपयोग और निर्यात में अलग-अलग प्रतिशत के रूप में होता है और सेलिंग प्रतिशत 70 से 72% है। अब है मूंगफली में दो एस्परजिलस, एक बार क्या होता है मूंगफली में एस्परजिलस का नाम आते ही दिमाग में आ जाता है भैया तो कड़वापन होगा या कोलर रूट होगी, तो ये दोनों नाम मिलते जुलते हैं इसलिए मैंने एक साथ लिखे हैं, एस्परजिलस और ये भी एस्परजिलस। ये फ्लेवस है और नाइजर। ये एस्परजिलस एक कवक है। यदि एस्परजिलस फ्लेवस का क्या कार्य है और एस्परजिलस नाइगर, नाइजर का क्या कार्य है? देखो, भंडारण के समय ऑक्सीजन की कमी होने से या अधिक नमी होने से एस्परजिलस फ्लेवस डेवलप हो जाता है और वो अल्फा टॉक्सिन नाम का पदार्थ पैदा करता है जिससे मूंगफली में कड़वापन होता है। कभी-कभी आपने देखा होगा लास्ट सीजन की मूंगफली या कुछ पड़ी हुई मूंगफली ऐसे स्टोरेज में थी जहां ऑक्सीजन कमी थी या नमी अधिक थी, वो मूंगफली कुछ कड़वी लगती है खाने में। क्यों लगती है? क्योंकि उसमें अल्फा टॉक्सिन नाम का पदार्थ पैदा हो गया और वो किसके कारण हो गया? एस्परजिलस फ्लेवस, एस्परजिलस फ्लेवस के कारण। जबकि एस्परजिलस नाइजर का क्या हमें कोलर रूट बीमारी होती है मूंगफली में। आगे अपन डिजीज ऑफ ग्राउंडनट या मूंगफली की बीमारी अध्ययन करेंगे, उस समय अपन पढ़ेंगे एस्परजिलस नाइगर से कोलर रूट कैसी होती है, क्या सिम्टम है इसके। तो एस्परजिलस फ्लेवस से अल्फा टॉक्सिन के कारण कड़वापन होता है, जबकि एस्परजिलस नाइजर से कोलर रूट नाम की बीमारी होती है। एस्परजिलस फ्लेवस से जो अल्फा टॉक्सिन से कड़वापन होता है, इसके लिए कुछ प्रतिरोधी किस्में हैं जिनमें ये अल्फा टॉक्सिन पैदा नहीं होता है एस्परजिलस फ्लेवस, यानी इसके प्रतिरोधी किस्में, रेजिस्टेंट किस्में सी जी सी टू और फैजापुर, इन दो किस्मों में एस्परजिलस फ्लेवस का अटैक नहीं होता है। अब है तेल प्रतिशत, यानी तेल कितना होता है मूंगफली में? 45 परसेंट। हालाँकि अपने तिलहनी फ़सलों का बेसिक परिचय पढ़ा हुआ, तेल व प्रोटीन की मात्रा का अध्ययन कर लिया था, फिर भी प्रोटीन कितनी होती है मूंगफली में? 26 प्रतिशत। अपन मूंगफली का अध्ययन कर रहे हैं। इसके अलावा अलसी में 36, सरसों में 35, तिल में 18 से 20। तो मूंगफली में तेल 45 यानी 45 परसेंट, प्रोटीन कितनी हुई? 26 प्रतिशत। तो मूंगफली में विटामिन ए और विटामिन बी होता है, इनमें से जो विटामिन बी बारह है वो मूंगफली में नहीं होता है। विटामिन बी तो मूंगफली में होता है लेकिन विटामिन बी बारह नहीं होता है, ये ध्यान रखना। क्वेश्चन भी आता है कौन सा विटामिन नहीं होता, कौन सा विटामिन बी का कौन सा पार्ट नहीं होता, विटामिन बी बारह नहीं होता है। कवरिंग क्रॉप यानी आच्छादित फ़सल है। क्यों? क्योंकि मूंगफली क्या होती है, जमीन पर छा जाती है, यानी कवर कर लेती है अपनी पत्तियों को, मूंग जमीन अपनी पत्तियों से अपने पौधे से जमीन को ढक लेती है। यानी मूंगफली को अब जब बड़ी होती है तो उसमें खेत में कहीं जगह नहीं दिखती है। ये कवरिंग, कवरिंग यानी कवर करना या हिंदी में आच्छादित फसल, अपने बेसिक परिचय पढ़ा था जब परिभाषा ही पढ़ी थी आच्छादित फसल की। तो इसका क्या फायदा है, इससे क्या होता है, जब तेज बरसात की बूंदें होती है तो सीधी जमीन पर नहीं गिरती है, इसके कारण मृदा का जल अपरदन कम होता है। तो ये कवरिंग क्रॉप या आच्छादित करने वाली फसल है, जैसे चौले की फसल है। अब है पोपिंग। पोपिंग क्या होती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो कोई भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम पढ़ते हैं उसमें यह होता है कि नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा कितने सोल्व कर सकते हैं। उसमें ऐसे नहीं आएगा कि मूंगफली की खेती का वर्णन करो। ऑब्जेक्टिव एग्जाम में यह आता है कि मूंगफली में से कितने ज्यादा क्वेश्चन अपन पढ़ सकते हैं और कंसेप्चुअल पढ़ते हैं, यानी रटने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे नहीं पूछा जाएगा पोपिंग की डेफिनेशन क्या है, आपके दिमाग में होना चाहिए पोपिंग क्या होती है। तो कभी कभी आपने देखा होगा, जैसे ये आपने मूंगफली ली, तीन दाने होने चाहिए, एक दाना तो है, दो जगह खाली है। इसका मतलब क्या है, मूंगफली में दाने नहीं पड़े हैं या बिल्कुल खाली है। ये ऐसा होता है कैल्शियम की कमी से। तो मूंगफली में दाने नहीं पड़ना कैल्शियम की कमी के कारण होता है, जिसे टेक्निकल भाषा में पोपिंग बोलते हैं। तो पोपिंग का मतलब दाने नहीं पड़ना, और पोपिंग किसकी कमी से होती है, कैल्शियम की कमी से। इसीलिए तो मूंगफली में जिप्सम का प्रयोग करते हैं 250 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ताकि उसमें सल्फर के साथ कैल्शियम की पूर्ति हो जाए, पोपिंग की समस्या नहीं हो। अर्थिंग अप, इसका मतलब होता है मिट्टी चढ़ाना, इसको टेक्निकल भाषा में बोलते हैं अर्थिंग अप। अर्थ यानी जमीन को अप करना, यानी मिट्टी इसलिए चढ़ाते हैं। मूंगफली में क्या होती है, जो सुइयां होती है यानी पेगिंग होती है, फूल ऊपर होते हैं, फल जमीन में बने। मूंगफली के फूल होते हैं जमीन से ऊपर होते हैं कि नीचे लगते हैं। जो पेग होती है सुइयां, वो मिट्टी चढ़ाने से आसानी से जमीन में घुस जाती है, इसलिए मिट्टी चढ़ाते हैं। तो क्वेश्चन ये आता है अर्थिंग अप किस फसल में करते हैं, मूंगफली में। कब करते हैं, सोविंग के 30 से 35 दिन बाद। दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। मिट्टी चढ़ाने का एक इंपॉर्टेंट कार्य मूंगफली में है, ग्राउंडनट में। कब, कितने दिन बाद में, ये टेक्निकल क्वेश्चन है कि 30 से 35 दिन बाद में, यानी बुआई के 30 से 35 दिन बाद में मिट्टी चढ़ानी चाहिए, अर्थिंग अप करनी चाहिए। मूंगफली में बालू मर्दा यानी सैंडी सॉइल, सैंडी सॉइल का इंपॉर्टेंट रोल होता है। सैंडी सॉइल अच्छी रहती है, लेकिन ध्यान रखना मूंगफली में जो काली मिट्टी होती है, ब्लैक मर्दा, वो हानिकारक। क्वेश्चन भी आता है कि काली मृदा विशेष रूप से किस फसल के लिए हानिकारक है, मूंगफली के लिए। क्यों? क्योंकि काली मृदा ब्लैक सॉइल जो क्ले सॉइल होती है वो कठोर होती है और कठोर सॉइल में मूंगफली की सुइयां पेगिंग नहीं हो पाती है, मूंगफली की पेग, मूंगफली की सुइयां जमीन के अंदर नहीं घुस पाती है या कठिनता होती है पेगिंग होने में, इसलिए मूंगफली के लिए बालू मृदा उपयुक्त है, क्ले मृदा नुकसानदायक है। ग्रेविट्रोपिज्म, देखो ये कुछ टर्म होते हैं जैसे फोटोट्रोपिज्म यानी प्रकाश की ओर गति करना, ग्रेविट्रोपिज्म यानी जमीन की ओर गति करना। तो मूंगफली में ग्रेविट्रोपिज्म, ग्रेविट्रोपिज्म का मतलब होता है जमीन की ओर मोशन करना यानी गति करना। तो मूंगफली के पौधे में जो क्या होता है, जो सुइयां होती है वो जमीन की ओर जाती है, ऊपर से नीचे की ओर। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं जमीन की ओर गति करना, ग्रेविट्रोपिज्म। तो मूंगफली में ग्रेविट्रोपिज्म पाई जाती है, यानी ऊपर से जो मूंगफली की सुइयां होती है वो जमीन की ओर गति करती है। मूंगफली में फूलों की संख्या बढ़ाने के लिए यानी नंबर ऑफ फ्लावर इंक्रीज करने के लिए कौन से रसायन का प्रयोग करना चाहिए? एन ए ए 40 से 50 पीपीएम, नेफ्थलीन एसिटिक एसिड का 40 से 50 पीपीएम यानी पार्ट पर मिलियन का छिड़काव करना चाहिए। मूंगफली में जो पुष्पन और फ्लावरिंग कब आती है? बुआई के कितने दिन बाद में? 24 से 40 दिन बाद में। लेकिन पेगिंग यानी सुइयां कब बनती है? बुआई के 55 से 60 दिन बाद में। 55 दिन रट लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 55 दिन बाद में पेगिंग शुरू हो जाती है मूंगफली की सुइयां। और पॉड फॉर्मेशन यानी फलियां कब बनती है? बुआई के 65 से 70 दिन बाद में। तो मूंगफली में 24 से 40 दिन बाद तो फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है पुष्पन, और मूंगफली में 55 से 60 दिन बाद में पेगिंग स्टार्ट हो जाती है ना, सुइयां बनना प्रारंभ हो जाती है, और बुआई के 65 से 70 दिन बाद में पॉड फॉर्मेशन। तो इनका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, ध्यान रखें। पुष्पन कब होता है बुआई के 24 से 40 दिन बाद में, और पेगिंग या सुइयां कब बनती है बुआई के पैंसठ पचपन से 60 दिन बाद में। पॉड फॉर्मेशन यानी फलियां कब बनती है, पॉड यानी फली, फॉर्मेशन यानी बनना बुआई के 65 से 70 दिन बाद में। अब है टेस्टा। टेस्टा क्या होता है? देखो, thin skin that cover seed, यानी बीज को चारों तरफ से कवर करने वाली जो त्वचा होती है, स्किन होती है, जो उसका जो बीज को चारों तरफ से कवर करने वाला आवरण होता है वो क्या होता है, पतला आवरण होता है, वो क्या होता है, टेस्टा। उसको टेक्निकल भाषा में टेस्टा बोलते हैं। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यानी मूंगफली में फ्लावर, पेग, पोड, यानी पुष्प क्या है, पुष्प, पेग यानी सुइयां और फलियां का अनुपात क्या होता है, सात अनुपात चार अनुपात एक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारी बुक्स में क्वेश्चन मिलेगा भी नहीं आपको। साथियों इस क्वेश्चन को रट लो आप, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मूंगफली में फ्लावर अनुपात, रेशियो अनुपात, पेग अनुपात पोड, यानी फ्लावर अनुपात, पेग अनुपात, पोड, यानी पुष्प या फूल अनुपात, सुइया अनुपात, फल फली का अनुपात क्या है, सात अनुपात चार अनुपात एक, यानी seven proportionate to four प्रोपोर्शनेट टू वन, यानी सात अनुपात चार अनुपात एक। मूंगफली की खली, खली का मतलब होता है ऑयल केक, यानी किसी भी सीड से, बीज से आप ऑयल निकाल लेते हो, तेल निकाल लेते हो, पीछे जो बचती है वो होती है ऑयल केक। यानी तेल वाली फसलों से ऑयल निकालने के बाद, तेल निकालने के बाद, बीज से तेल निकालने के बाद जो बचता है वो होती है ऑयल केक यानी खली। मूंगफली की खली में 7.2% नाइट्रोजन होता है, जबकि सूरजमुखी की खली में 7.8% नाइट्रोजन होता है। अलसी की कली में 6.5% नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। जलवायु या क्लाइमेट, मूंगफली के लिए लंबी एवं गर्म ऋतु की आवश्यकता होती है। तापमान यानी टेम्परेचर, मूंगफली की जो पेगिंग वाली अवस्था होती है यानी सुइयां बनने वाली अवस्था, दूसरी होती है पोड फॉर्मेशन यानी फली बनने वाली अवस्था। दोनों के लिए टेम्परेचर यानी तापमान का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है, यानी 25 से 30 डिग्री सेल्सियस पर सुइयां अच्छी बनती है और 30 से 35 डिग्री सेल्सियस पर फलियों का निर्माण अच्छा होता है। अब होता है बुआई या सोइंग। जैसा आपको पता है बुआई या सोइंग में क्या करते हैं, हर फसल में हमेशा कोई भी फसल हो, सोइंग यानी बुआई का मतलब यह होता है कि बुआई में ये चीजें अध्ययन करते हैं, टाइम ऑफ सोइंग क्या है, सीड रेट क्या है, स्पेसिंग क्या है, यानी अध्ययन किस प्रकार से होता है, यानी ऑब्जेक्टिव एग्जाम को पढ़ने का एक पोर्टफोलियो होता है कि पॉइंट टू पॉइंट पढ़े, यानी बुआई का समय क्या है, कितना बीज बीज दर काम लेते हैं, कितनी दूरी पर आते हैं, ये तीन चीजें अध्ययन करते हैं। तो बुआई का समय क्या है, मूंगफली का एक मूंग, मूंग की फसल में, उड़द की फसल में अपन सीजन पढ़ते थे, जून से जुलाई में मूंग की फसल की बुआई करते हैं, जबकि मूंगफली में क्या होता है, सीजन के अनुसार बुआई करते हैं, क्योंकि मूंगफली बसंत ऋतु में बुआई करते हैं, गर्मी में भी करते हैं, वर्षा में भी करते हैं, रबी में भी करते हैं। हालांकि अपने वेस्टर्न राजस्थान में अधिकांशतः ये बसंत ऋतु में भी बुआई करते हैं और वर्षा ऋतु में भी करते हैं। तो हालांकि अपन को पढ़ना है, बुआई का समय अलग अलग है, क्योंकि बसंत ऋतु में बुआई का समय पंद्रह फरवरी से पंद्रह मार्च, गर्मी में पंद्रह मार्च से पंद्रह अप्रैल, बरसात के मौसम में, रेनी मौसम में जून से जुलाई, बाकी फसलों की तरह रबी में अक्टूबर। तो टाइम ऑफ सोविंग है वो भी अलग अलग है। बसंत ऋतु में पंद्रह फरवरी से पंद्रह मार्च, गर्मी में पंद्रह मार्च से पंद्रह अप्रैल, बरसात में प-, जून से जुलाई, रबी में अक्टूबर। टाइम ऑफ सोविंग हो गया बुआई समय। अब है बीज दर, क्योंकि बुआई में अपन ये पढ़ते हैं कि बुआई का समय क्या है, कितनी बीज दर काम में लेते हैं, और दूसरा स्पेसिंग कितनी है। तो बीज दर मूंगफली अपन ने पढ़ा था दो प्रकार की होती है, गुच्छे वाली मूंगफली और फैलने वाली मूंगफली, क्योंकि अपने पढ़ा था बंच टाइप मूंगफली और स्प्रेडिंग टाइप मूंगफली। तो गुच्छे वाली मूंगफली की बीज दर होती है 80 से 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर, यानी एक हेक्टर में 80 से 100 किलो बीज बुआई के लिए काम में लेते हैं। फैलने वाली मूंगफली में, स्प्रेडिंग टाइप मूंगफली में 60 से 80 किलोग्राम प्रति हेक्टर, यानी फैलने वाली मूंगफली फैलती है इसलिए उसका बीज दर कम होता है, जबकि गुच्छे वाली का बीज दर अधिक होता है। अब जिसके बीज दर अधिक होगा उसकी स्पेसिंग अलग होगी, जिसका बीज दर कम होगा उसकी स्पेसिंग अलग होगी। तो स्पेसिंग का मतलब होता है पंक्ति से पंक्ति की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी। गुच्छे वाले की है 30 गुना दस, यानी इसकी बीज दर ज्यादा, जिसका बीज अधिक डालेंगे उसको नजदीक नजदीक बुआई करेंगे, जिसका बीज कम डालेंगे उसको दूर दूर बुआई करेंगे। तो फैलने वाले की होती है पंक्ति से पंक्ति की दूरी, पौधे से पौधे की दूरी, स्पेसिंग 45 गुना 15 सेंटीमीटर, यानी पंक्ति से पंक्ति की दूरी, पौधे से पौधे की दूरी। तो बीज दर यानी सीड रेट गुच्छे वाले की 80 से 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर, फैलने वाली मूंगफली की बीज दर है 60 से 80 किलोग्राम प्रति हेक्टर, स्पेसिंग गुच्छे वाली में 30 गुणा 10 सेंटीमीटर, फैलने वाली में 45 गुणा 15 सेंटीमीटर। अब है किस्में यानी वेराइटीज, यानी कौन कौन सी किस्में मूंगफली में इंपॉर्टेंट है। तो दो प्रकार की मूंगफली है मेनली, गुच्छे वाली और फैलने वाली। इसके अलावा अर्ध फैलने वाली सेमी स्प्रेडिंग भी है। गुच्छे वाली यानी बंच टाइप कौन सी है, बंच टाइप, और ये कौन सी है स्प्रेडिंग, यानी जो जिसका पौधा फैलाव करता है, ये सेमी स्प्रेडिंग यानी अर्ध फैलने वाली। तो गुच्छे वाली मूंगफली में किसमें है, ज्योति जी जी टू जो रेतीली मृदा हेतु उपयुक्त है, G G seven, R S B eighty seven, J L twenty four, A K बारह से चौबीस, टी बत्तीस, आर जी एक सौ इकतालीस, फैजापुर एक, गिरनार दो। तो गुच्छे वाली किस्में है Jyoti, G G two, G G seven, R S B eighty seven, J L twenty four, A K बारह चौबीस, टी बत्तीस एन थर्टी टू, आर जी एक सौ इकतालीस, फैजापुर एक, गिरनार दो। अब है फैलने वाली जिनका पौधा फैलाव करता है, चित्रा जिसका दूसरा नाम भी याद रखना एम ए दस, चंद्रा आर एस वन यानी ये हल्के गुलाबी रंग का दाना होता है, आर जी तीन सौ बयासी जिसका दूसरा नाम दुर्गा है, प्रकाश, अंबर, गिरनार। ध्यान रखना गिरनार तो किसकी है, फैलने वाली की, गिरनार टू किसकी है, गुच्छे वाली मूंगफली किस्म। अर्ध फैलने वाली यानी जो कम फैलती है, जी जी बीस या एम तेरह जो टिक्का प्रतिरोधी किस्म भी है, यानी टिक्का बीमारी के प्रति प्रतिरोधी किस्म है। इसके अलावा ये ध्यान रखना आर एन जी नाम से शुरू होने वाली किस्में मूंगफली की होती है, यहाँ कंफ्यूज होता है, जबकि आर जी एन नाम से शुरू होने वाली किस्में किसकी होती है, चना की। आर एस जी नाम से शुरू होने वाली किस्में भी किसकी होती है, चना की। ये तो कंफ्यूज है आर एन जी और आर जी एन. आर एन जी मूंगफली की किस्में होती है और आर जी एन क्योंकि राजस्थान ग्राउंड नट, जबकि यह है राज आर जी एन होती है जो ग्राम की वैरायटी होती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आर जी एन चना की और आर एन जी मूंगफली की होती है। अब है बीजोपचार यानी सीड ट्रीटमेंट किससे करते हैं। मूंगफली का बीज उपचार थायरम या कैप्टान या बेविस्टिन से करते हैं। थायरम या कैप्टान लेना तो प्रति किलो बीज में तीन ग्राम काम में लेना है, बाविस्टीन लेना है तो दो से ढाई ग्राम बाविस्टीन प्रति किलो बीज में काम में लेना। किसी भी फसल का बीज उपचार करते समय सबसे पहले क्रम रखा था एफ आई आर, यानी पहले फंजीसाइड से बीज उपचार करो, फिर इंसेक्टिसाइड से, फिर राइजोबियम, चाहे कोई सी भी फसल हो तो कवकनाशी, कीटनाशी, राइजोबियम का एक क्रम होता है, पहले फंजीसाइड, फिर इंसेक्टिसाइड, फिर राइजोबियम से बीज उपचार करते हैं।
अब है खरपतवार प्रबंधन, वीड मैनेजमेंट। खरपतवार प्रबंधन के चैप्टर में हमेशा यही अध्ययन करते हैं, उस फसल के मुख्य खरपतवार कौन से हैं और मुख्य खरपतवार नाशी कौन से हैं, कितनी मात्रा काम में लेते हैं और कब लेते हैं। तो हालांकि इसका मूंगफली का कोई स्पेशल खरपतवार नहीं है, लेकिन खरीफ की जितनी भी फसलें हैं वो खरीफ की फसल है तो खरीफ के खरपतवार होंगे, रबी की सीजन है तो रबी के खरपतवार होंगे। कौन सा खरपतवार नाशी काम लेता है? फ्लूक्लोरलिन। कितनी मात्रा? पॉइंट सेवन फाइव से एक के जी। और फ्लूक्लोरलिन हमेशा बुआई से पहले प्रयोग में आता है। दूसरा है नाइट्रोफेन, जिसका दूसरा नाम है टोक ई पच्चीस, ये इंपॉर्टेंट हर्बिसाइड है मूंगफली का। ये इसकी एक किलो मात्रा लेते हैं बुआई के बाद में अंकुरण से पहले। इमीडिएट पर खड़ी फसल में 200 ग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से भी छिड़काव कर सकते हैं। तो फ्लूक्लोरलिन, नाइट्रोफेन और इमिजाथापर। नाइट्रोफेन इसका इंपॉर्टेंट वीडिसाइड है, एक किलोग्राम मात्रा बुआई के बाद अंकुरण से पहले। तो कौन सा हर्बिसाइड कब काम में लेते हैं ये अपन खरपतवार वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, क्योंकि तीन प्रकार के थे, कुछ बुआई से पहले लेते हैं, कुछ बुआई के बाद में अंकुरण से पहले, कुछ खड़ी फसल में छिड़काव करते हैं। सिंचाई प्रबंधन, तो सिंचाई प्रबंधन में इरिगेशन मैनेजमेंट में यह इंपॉर्टेंट होता है ऑब्जेक्टिव exam की दृष्टि से, उस फसल की क्रांतिक अवस्थाएं कौन कौन सी है और कब आती है। तो अपने जब दल दाल वाली पड़ी पड़ी थी, दलहनी फसलें, उन पल्सेस क्रॉप में क्या था डिजीज, यानी मूंगफली में कौन कौन सी बीमारियां होती है।
बीमारियां या
पहली बीमारी है टिक्का रोग या लीप स्पॉट। ये एक कवक जनित रोग है। क्या है? जीवाणु जनित है या कवक जनित है? ये तो क्या है? कवक यानी फंगल डिजीज है। कौन से कवक से होती है? सर्कोस्पोरा एरेचिडिकोला या सर्कोस्पोरा परसोनेटा। ये इसलिए दो नाम क्योंकि ये दो प्रकार की होती है, अगेती पत्ती दबाव, पछेती यानी अर्ली लीप स्पॉट और लेट लीप स्पॉट, यानी टिक्का या लीप स्पॉट एक ही बीमारी है। लीप स्पॉट यानी पत्ती पर धब्बे होते हैं, टिक्का नाम है। टिक्का रोग या लीप स्पॉट कवक जनित रोग है, सर्कोस्पोरा अरेचिडिकोला या परसोनेटा। यदि अगेती लीप स्पॉट है, अर्ली लीप स्पॉट है, सर्कोस्पोरा अरेचिडिकोला से होगा, और लेट लीप स्पॉट है सर्कोस्पोरा परसोनेटा से होगा। यानी कुछ किस्में ऐसी है जिनमें ये बीमारी नहीं होती है, प्रतिरोधी किस्में एम तेरह और जी जी टू। तो साथियों ध्यान से देखिए, ये इस प्रकार की बीमारी दिखती है, इसमें पत्ती पर छोटे-छोटे ऐसे धब्बे होते हैं। अब अगेती है तो पत्ती के ऊपरी साइड पर और पछेती हो तो पत्ती के निचली सतह पर ये धब्बे पाए जाते हैं। तो टिक्का रोग, लीप स्पॉट कवक जनित रोग है, सर्कोस्पोरा अरेचिडिकोला या परसोनेटा से होता है। अर्ली लीप स्पॉट है तो सर्कोस्पोरा अरेचिडिकोला से, लेट लीप स्पॉट है तो सर्कोस्पोरा परसोनेटा से, और प्रतिरोधी किस्में है एम तेरह और जी जी टू। अगली बीमारी है कोलर रोट या सीडलिंग ब्लाइट बोलते हैं। ये एक कवक जनित रोग है, एस्परजिलस नाइजर नाम के कवक से होती है। ध्यान रखना, एस्परजिलस फ्लेवस से अल्फा टॉक्सिन कारण कड़वापन होता है मूंगफली में, जबकि यह एस्परजिलस नाइजर ये कोलर रोट बीमारी है, यानी पौधे के जो जड़ और जमीन के पास वाला हिस्सा होता है उस जगह सड़ जाता है, इस प्रकार का हो जाता है कॉलर रूट। सीडलिंग ब्लाइट यानी जब पौधे की सीडलिंग होती है, छोटी अवस्था में पौधे होते हैं, उनमें ब्लाइट आ जाती है या नष्ट हो जाते हैं, सीडलिंग ब्लाइट या कॉलर रूट में इस प्रकार का काला रंग हो जाता है। कहाँ वाले भाग पर? जहाँ जड़ और वे तने का संपर्क हो उस जगह से पौधे में इस प्रकार का कवक का प्रकोप हो जाता है। कॉलर रूट एक कवक जनित रोग है और एस्परजिलस नाइजर नाम के कवक से होती है। अब है विल्ट यानी उकटा, हमेशा विल्ट बीमारी होती है, उसमें हरा पौधा सूख जाता है किसी फसल में हो, और विल्ट किसी फसल में हो हमेशा फ्यूजेरियम नाम के कवक से होती है। क्या होती है? कवक से। कौन से से? फ्यूजेरियम से। अगली है रोजेटी। रोजेटी का मतलब होता है झाड़ीनुमा। क्या होता है? पौधा छोटा रह जाता है, बंच टाइप में गुच्छे में रह जाता है, झाड़ीनुमा रह जाता है। ये एक वायरस से होने वाला रोग है। क्या है? वायरस से। ध्यान रखना, किससे है? विषाणु से। जितने भी विषाणु या वायरस से होने वाले रोग है या माइकोप्लाज्मा से होने वाले रोग है, उनके लिए वाहक की आवश्यकता होती है। वाहक हमेशा कीट होते हैं, तो रोजेटी का वाहक है एपिडिया चेम्पा यानी मोइला। तो उगटा या विल्ट का मतलब हरा अवस्था में पौधे का सूखना, और ये एक कवक जनित रोग है, फ्यूजेरियम कवक से होती है। रोजेटी का मतलब झाड़ीनुमा, बंचनुमा, गुच्छेनुमा, छोटा रह जाता है पौधा। ये एक विषाणु जनित रोग है, और जितने भी विषाणु या माइकोप्लाज्मा से होने वाले रोग है उनके लिए कोई ना कोई कीट एक वेक्टर का वाहक का कार्य करता है, और इसका वाहक है एपिडिया चेम्पा। अब है एक बीमारी है बड नेक्रोसिस, यानी पुष्प कलिका का मरना। बड यानी ऊपर की जो कलिका होती है, नेक्रोसिस यानी डेथ ऑफ टिश्यू, यानी उसके उत्तक मर जाते हैं, कलिका नष्ट हो जाती है। ये एक विषाणु जनित रोग है। क्या है? विषाणु यानी वायरस जनित रोग है। जितने भी वायरस जनित रोग है उसमें वाहक होता है। जैसे अपन ने पढ़ा था रोजेटी बीमारी विषाणु जनित है तो एपिड वाहक है। उसी प्रकार पुष्प कलिका का मरना या बड नेक्रोसिस का वाहक है थ्रिप्स नाम का कीट। इस बीमारी में क्या होता है? क्लोरोटिक स्पॉट, यानी जो पर्णहरित मर जाता है, इस टाइप के हरे रंग के धब्बे हो जाते हैं। कौन पर? यंग पत्तियों पर। और नेक्रोटिक रीजन यानी उत्तक जैसे ऐसे डेथ ऑफ टिश्यू की तरह ऐसे धब्बे पड़ जाते हैं। टर्मिनल बड नेक्रोसिस यानी जो कलिका होती है उसका टर्मिनल पार्ट होता है, ऊपर का भाग होता है, वो नष्ट हो जाता है। और पौधे में क्या होता है, एक स्टंटेड यानी बोना आकार का पौधा हो जाता है। तो इसमें ज्यादा यही है, आपको पीलापन टाइप के धब्बे हो जाते हैं, पत्तियों पर नेक्रोटिक धब्बे हो जाते हैं, पौधा गुच्छेनुमा हो जाता है। वायरस बीमारियों में अक्सर ऐसा देखा जाता है, क्लोरोटिक और गुच्छेनुमा होना सिम्टम पाया जाता है। तो आपको यह याद रखना है, बड नेक्रोसिस एक विषाणु जनित बीमारी है और ये इसका वाहक हो जाता है, वो थ्रिप्स होता है। इसके अलावा पीलिया, देखो पीलिया किसी भी फसल में हो, जैसे अक्सर आप लेग्यूमिनेसी की सभी फसलों में होता है, मूंग में, उड़द में, सोयाबीन में फसल पीली पड़ जाती है, वो दो तत्वों की कमी से होती है, आयरन व सल्फर की कमी से। तो पीलिया बीमारी पोषक तत्वों की कमी से होने वाली बीमारी है। ये दलहनी फसलों में भी होती थी, जैसे मूंग में, उड़द में, सोयाबीन में, इसमें फसल पीली पड़ जाती है। ये दो तत्वों से होती है, एक तो आयरन की कमी से, एक सल्फर की कमी से। और इसकी पूर्ति के लिए फेरस सल्फेट 0.5% का छिड़काव करना चाहिए, जिससे फसल में पीलापन खत्म हो जाता है।
अब है स्टेम रोट बीमारी। स्टेम यानी तना, रोट यानी सड़ना, ठीक है, तो इसको बोलते हैं तना सड़न या तना गलन भी बोल सकते हैं। ये एक कवक जनित रोग है, यानी एक फंगल डिजीज है। क्या है? फंजाई से होने वाली बीमारी है। किस कवक से होती है? स्क्लेरोटियम रोलपसी नाम के कवक से होती है। इसमें क्या होता है, लीफ ब्राउन हो जाती है, पत्तियां भूरे रंग की हो जाती है और जो जमीन के पास तने पर कवक की सफेद वर्दी देखी जाती है। इस प्रकार के तने पर सफेद पाउडर पाया जाएगा। जमीन और जो जड़ है, जमीन का नीचे का पास का जो तना है पौधे का, जो जमीन के पास में होता है, उस पर सफेद कवक की ग्रोथ होती है और पत्तियां में भूरापन पाया जाता है। किस बीमारी में? स्टेम रोट बीमारी में। ये क्या है? कवक जनित रोग है। कौन से कवक से होती है? स्क्लेरोटियम रोलफसी नाम के कवक से होती है। अब है रस्ट या रोली रोग। ये एक कवक जनित रोग है। क्या है? कवक। कौन से कवक से होती है? पक्सीनिया अरेचिड नाम से कवक से। इसमें क्या होता है, पत्तियों के निचली सतह पर, यानी लोअर लीव्स होती है पत्तियों के पीछे की साइड, नीचे की साइड, उस पर इसके रेड रेड फसल या धब्बे हो जाते हैं। इस प्रकार के डॉट डॉट बहुत नजदीक नजदीक हो जाते हैं। पत्ती की निचली सतह को देखोगे तो इस प्रकार की दिखेगी, यानी पत्तियों के निचली सतह पर फसल पाए जाते हैं और ये एक कवक जनित रोग है और पक्सीनिया अरेचिड नाम के कवक से होती है। अब है मूंगफली के मुख्य कीट। देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कीट है मूंगफली का सफेद लट, व्हाइट ग्रब, सफेद लट, ये मूंगफली का मुख्य कीट है। क्वेश्चन आता है मूंगफली के निम्न में से कौन सा कीट है? व्हाइट ग्रब कीट है जो मूंगफली का मुख्य कीट है। इसका नाम है होलोट्रिकिया कॉन्सेनगोनिया। ये इस प्रकार का दिखाई देता है। ये जमीन के नीचे वाले पार्ट में रह के खाता है, यानी जमीन के नीचे पाया जाता है। इसका जो नियंत्रण होता है वो फोरेट दस जी पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर का काम प्रयोग करते हैं, लेकिन ये बैन हो गया, इसके लिए आजकल फिप्रोनिल नाम की दवाई का, फिप्रोनिल नाम की दवाई का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा क्लोरोपायरिफॉस या क्लोथियोनिडिल से बीज उपचार कर सकते हैं, लेकिन बीज उपचार एक लंबा प्रयोग नहीं, कुछ दिनों तक फसल को सुरक्षा देता है। लेकिन खड़ी फसल में चार लीटर क्विनोलफॉस या क्लोरोपायरिफॉस बीस सीसी का प्रयोग कर सकते हैं सिंचाई के साथ। तो हालांकि जो नियंत्रण वाला पार्ट है बीमारी और कीट में फसलों के साथ नहीं पढ़ा रहा हूं, क्योंकि वो अलग से पढ़ेंगे कौन से कीट के लिए कौन सा रसायन और कौन सी बीमारी के लिए कौन सा फफूंद काम में लेते हैं, लेकिन ये कीट इंपॉर्टेंट है इसलिए इसको पढ़ाया है। मूंगफली का मुख्य कीट है सफेद लट या व्हाइट ग्रब। इसका वैज्ञानिक नाम है होलोट्रिकिया कॉन्सेनगोनिया। इस प्रकार का दिखता है, जमीन के नीचे वाले पार्ट में होता है। नियंत्रण बुआई से पूर्व फोरेट दस जी या आजकल फिप्रोनिल दवाई का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा क्लोरोपायरिफॉस या क्लोथियोडिनिल से सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं, बीजोपचार कर सकते हैं। इसके अलावा खड़ी फसल में सिंचाई के साथ चार लीटर क्विनालफॉस या चार लीटर क्लोरोपायरिफॉस बीस सीसी का सिंचाई के साथ प्रयोग करके भी इसका नियंत्रण किया जा सकता है। अब है अन्य कीटों में एफिड, जो एपिस क्रेकीवोरा नाम है। इसके अलावा दीमक भी होती है जिसका नाम ओडेंटोटर्मस ओबेसस। दीमक तो बहुत सारी फसलों में पाई जाती है, इसलिए कीटों का नियंत्रण अलग से पढ़ेंगे, फसलों के साथ नहीं पढ़ेंगे कौन से कीट के लिए कौन से कीटनाशक काम लेते हैं, कौन से फफूंद फंगल डिजीज के लिए कौन से काम में लेते हैं फंजीसाइड। तो एफिड का एपिस क्रेकीवोरा नाम है, दीमक का ओडेंटोटर्मस ओबेसस नाम है।
अब है इसका भंडारण करते हैं। भंडारण है पांच से आठ प्रतिशत नमी पर करते हैं। आठ प्रतिशत से अधिक नमी हुई भंडारण में तो मूंगफली में अल्फा टॉक्सिन पैदा हो सकता है। किस कवक के कारण? एस्परजिलस फ्लेवस के कारण, जिसके कारण मूंगफली में कड़वापन पैदा हो सकता है। इसलिए इसके भंडारण के लिए पांच से आठ प्रतिशत इसकी नमी ही रखते हैं। उपज कितनी होती है? गुच्छे वाले की बारह से पच्चीस क्विंटल, इसकी भी बारह से पच्चीस क्विंटल, लेकिन इसकी हो सकता है इसकी उपज कोई ज्यादा हो, लेकिन उपज के बारे में कभी एक्यूरेट क्वेश्चन नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? क्योंकि उपज कई तरीके से निर्भर करती है। किसी फसल का एक पोटेंशियल होता है बारह से पच्चीस क्विंटल मूंगफली का, तो ऐसा नहीं है कि छब्बीस क्विंटल नहीं हो सकती और ग्यारह क्विंटल नहीं हो सकती है। मौसम पे, बीमारियों पे, पर, सैंड मर्दा कैसी है उस पे, अपने मैनेजमेंट कैसे किया, पीओपी कैसी है, टेम्परेचर कैसा है, क्लाइमेट कैसा है, बहुत सारी चीज़ों में डिपेंड करता है। लेकिन जो बीज दर होती है वो हमेशा फिक्स होती है, इसलिए बीज दर का इंपॉर्टेंट होता है। यील्ड एक पोटेंशियल होती है, तिल की उपज पाँच छः क्विंटल हो सकती है, मूंग की इतनी हो सकती है, चावल की चालीस पचास क्विंटल हो सकती है, मक्के की इतनी हो सकती है। एक पोटेंशियल होता है कि इस प्रकार की इतनी उपज हो सकती है। अब है एक स्टार वीडर खरपतवारनाशी का प्रयोग मूंगफली में करते हैं। तो साथियों अपने मूंगफली की फसल का अध्ययन किया है, इस प्रकार अध्ययन किया है। यह नहीं है कि आप कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन ही मात्र ही हो, हमने इस प्रकार अध्ययन किया है। कृषि पर्यवेक्षक और संयुक्त प्रवेश परीक्षा में आप फर्स्ट रैंक कैसे ला सकते हो, यानी कितने अच्छे से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, नंबर ऑफ क्वेश्चन कैसे अधिक सॉल्व कर सकते हो, उसके आधार पर। तो साथियों आप उम्मीद है कि आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। धन्यवाद साथियों।